राद हे मेरी स्वामिने मेरा धे को दाद जनम जनम मुहे देजियो शिर दाव नवाद राधा तु बड़ भागिने कौन तपस्यां की तीनों लोक के नात है सो देनों आजे जनराधा माधव कुझ बिहारी गुपी जनम लब गिरिवर धारी जनराधा माधव कुझ बिहारी गुपी जनम लब गिरिवर धारी जनराधा माधव कुझ बिहारी गुपी जनम लब गिरिवर धारी जनराधा माधव कुझ बिहारी गुपी जनम लब गिरिवर धारी याशोधाननडना रजे जनराधान तर चाल の रजे जनराधा धारी जनराधा माधव कॉपी जनम लब गिरिवर धारी कि आमोना की रहन जारे जर्ण राधा मानवा कुंज पिहारे कुपि जन वर्लाधा कि दुल वर्दारे जर्ण राधा मानवा कुंज पिहारे कुपि जन वर्लाधा कि दुल वर्दारे कुपि जन वर्लाधा जास्थ कर दो कर दो दो पीजन वल्लभ किरिवर धारे श्रय राथा माधव कुझ्य विहारी पीजन वल्लभ किरिवर धारे यशोदानन्दन अग्रज्यन रंजना यशोदानन्दन अग्रज्यन रंजना यशोदानन्दन अग्रज्यन रंजना या मुनातिरवन चारे या मुनातिरवन चारे या मुनातिरवन चारे या राधा माधव कुझ्य विहारे पीजन वल्लभ किरिवर धारे कर्या राधा माध्यवर कुझ्जबी हारी कोपी जने वर्लग गिरी वरे धारी की जने पिःस्टों, प्रम actress. की जने राधाता प्रम हारी करेंगें, माध्या राधाने आमाधाना, इन-अ Byeाषा et E69มา Pili Всем til reco Win. जय राध्रा माध्रवर कुझ्य पिहारे जय राध्रा माध्रा माध्रा जय राध्रा माध्रा जय राध्रा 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 जय हरे खृष्णा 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 हर हादी राम हादी राम को जा को ही हादी हड ब compass किष्णा हड आप तँिभें किष्णा हं आप प्र게´्मभा हादी Hare rām hare rām rām haré hare Hare krishna Hare krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Rama Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare आरे राम हरे राम राम हरे आरे खिशना हरे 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 खिशना ग्री ना मी सबस्ते आसे थे ए हरे यह प्रीज कि छेश्ट ड़्लेश तब्सक्र निक हारे थे ओजना हे दी ए इसकेdens efficacy of your mindfulness इसकेश्ट के रहे ऊप्रेख कर रहे जाश्नाओ भूल सब्सक्रिंट कुछ कुछ लूड़ कर दो आधा हुद आधा हुद आधा हुद आधा हुदि पह्टा है सब्टैक झाल राधा गेरी धरी, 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 राधा शाम सुंदर, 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 राधा शाम सुंदर जायो कृष्ण बले राँ जायो कृष्ण बले राँ Pravooda, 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 पोसले Pravooda जया जया प्रभुपाद, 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 हरी बोहर भोल, हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल हरी नाम संकिर्दन देल जै ये यम ब्रम्हा वरोने द्ररुद्रमरुदा सुवंतिदे वेस्तवे वेदे सांगपत्रमों पनिषदे गायंतियं सामगा जाना वस्थिततत गते नमनसा पशंतियं योगिनों यस्यांतं नविदु सुरा सुरगना देवायता स्मेनमा देवायता स्मेनमा करार विंदे नपदा रविंदम मुखार विंदे विनिवे शयंतं वतास्यपत्रा स्यपुते शयानम बालं मकुंदं मनसास्मराः श्री क्रिष्न गोविन दहरे मुरादे इनात नारा यनवासु देवायता स्में देवायता देवायता गोविंद दामों दर्मा धवेते Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Reaper Hare Ram, Hare Rama, Ram Ram, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare आप सब भक्तों का अंतरा श्रीय कृष्ण भावना मृच संक्य और सिप्रस्थापिद इस सेमिनार के तरितिय दिवस में हारतिक स्वाधत करते हैं श्रुमद भगवद गीता जो साक्षात भगवान से कृष्ण के मुख से निकली है इस भगवद गीता का श्रवण एवं पढ़न करने से गीता पढ़ने वाले और श्रवण करने वाले का रधई पवित्र हो जाता है और इतना ही नहीं इस संसार में यदि कोई व्यक्ति गीता का श्रवण या पठन करता है तो इस एक व्यक्ति के गीता का श्रवण और पठन करने से वो अपने पूरे समाज को पवित्र कर सकता है समाज ये नहीं गीता पढ़ने वाला पुरी दुनिया का भीत कर सकता है पद्म पुराण में वेद व्याज जी लिखते हैं शिव जी देवी पारवती से बताते हैं एक समय की बात जन नामक देश में कौशिक वंश में एक ब्राह्मन का जन्म हुआ है उस ब्राह्मन का नाम था जड़ ब्राह्मन जड़ इसलिए था क्योंकि वो जन्म से ही जड़ था जड़ की तरह किसी सादू, संत, महत्मा, रिशिमुनियों की बात नहीं सुनता था रात दिन केवल भोग भोगने में और पाप करने में अपना समय व्यतित करता था जब उनकी इंद्रिया वश में नहीं हुई इंद्रियों के लारा अनेक भोग भोगने की लालसा के कारण उसके मन में हुआ कि मैं व्यापार करूँ गया व्यापार करने के लिए वे दुसरे देश में गया बहुत सारा धन एकत्रित किया और धन लेकर अपने देश में अपने गाउं में वापस आ रहा था रास्ते में ठक गए होने के कारण एक व्रुक्ष के नीचे बैठा कुछ देर तक विश्राम किया उद्ने में वहाँ पर कुछ डाकूओ की मंडली आई अब ये डाकूओ को और चोर को पता चल ही जाता है किसके पास कितना धन है वे सभी चोर और डाकूओ आए इस जड़ ब्रामन के पास जितना भी धन था सब धन लुद लिया और उसी वुरुष के नीचे उस ब्रामन को मार गाला वुरुत्य हो गए शिव जी कहते हैं मरने के बाद तुरंट वजड़ ब्रामन प्रेत युनी को प्राप्त हुआ क्योंकि जोव यक्ति जीवन में बुरे कर्म करते हैं और जिसकी कमोत होती है उसे मरने के बाद प्रेत बनना पड़ता है प्रेत युनी को प्राप्त हुआ और वहां इस जड़ ब्रामन का एक पुत्र था जो बहुत श्रद्धालू था भगवान का बहुत बड़ा भग्त था देखा कि मेरे पिता जी कई दिनों से बाहर गये हैं वापस नहीं लोटे हैं अपने पिता को डोनने के लिए अनेक गाओं में घुमा घुमते घुमते उसे पता चला मेरे पिता की मृत्यू हो गई है तब अपने पिता का श्राद करने के लिए अपने पिता की उन्नती के लिए उसका पुत्र परम तीर्थ श्री काशी शेत्र में जा रहा था काशी में जाकर गंगा में अपने पिता का तरपण और श्राध करना चाहता था रास्ते से गुजरते गुजरते उनका पुत्र उसी वरुख्ष के नीचे पहुचा जहां पर इनकी मुरुत्ती होई थे कुछ लोगों ने कहा कि यहाँ पर कुछ दिन पहले एक व्यक्ती की मुरुत्ती हो गई बोले वो कैसे थे और सारी बात जान ले कि मेरे पिता इसी वरुख्ष के नीचे मरे है एक रात के लिए वो उस वरुख्ष के नीचे विश्राम किया दुसरे दिन सुबर उन्होंने अद्भूत द्रश्य देखा आकाश में एक दिव्य विमान आया है हजारो सुर्य के वहाती चम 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 चमक रहा है और उस विमान में अनेक लोग बैटे हैं और अनेक लोगों के बीच में हैं इनके पिता बैटे हैं पितामबर्द आरण के हुए हैं शंक चक्रगदा पदम चतुर भुजा और चार आयुद लेकर पिताजी बैटे हैं तुरंट इनके मन में जिग्यासा हुई पिताजी आपकी तो मुरुत्यू हो गई थी और आपने पूरा जीवन पाप किया था लेकिन फिर भी आपका इस प्रकार का रूप कैसे हुआ तब उसके पिताजी ने उस विमान में बैठे बैठे कहा कि बैटा मैंने तो मेरे जिवन में बहुत पाप किये थे मेरे कर्म के अनुसार में तो नरक का भागी हो चुका था परन्तु बैटा तु रोज भगवत गिता के तिसरे अध्याय का पाठ करता है ये वालक रोज भगवत गिता को पढ़ता था तेरे त्वारा रोज भगवत गिता का तिसरा अध्याय पाठ होता है उस गीता का पाठ करने के कारण भगवत गिता का श्रवन करने के कारण आज तेरा ये पिता नरक में जाने से बचकर वैकुंठ में जा रहा है बेटा तेरे कारण आज मैं नरक में जाने से बज़ गया हूँ और बेटा अपने चाहता हूँ कि मैं तो नरक से बज़ गया मैं तो वैकूंट में जा रहा हूँ लेकिन इसी प्रकार बगवज गीता का पाठ करके शवन करके हमारे सबी परिवार वालों को और हमारे पित्रों का उतार कर दो का जी पिता जी जो आपकी आग्या और जाते जाते का हो सके तो बेटा इस संसार में जितने भी लोग हैं उन सब को यह गीता का पाठ करवाना और उसका उतार करा देना पिता जी वैकुंट में चले गए यहां पर यह बालत भगवत गिता का प्रति दिन पाठ करने लगा और एक-एक करके अपने पित्रों का उधार कर दिया जाते जाते उनके पिता ने ये भी कहा कि बेटा अब तुम्हें काशी में जाने की जरुरत नहीं है कि तुम्हें अब किसी भी प्रकार का श्राद और तर्पन करने की जरुरत नहीं है क्योंकि तुमने बहुत बड़ा कारिय किया है यह पवित्र गिता का पाठ करने से मेरा उधार हो चुका है और वह पुत्र गिता का पाठ करते हुए अपने फित्रों का अपने पुरे समाज का उद्धार कर दिया जिसके रदे में भक्ती होती हैं वे पुरी दुनिया का कल्यान चाहते हैं अब ये गीता का पाट करते करते हैं पुरी दुनिया का उद्धार करने लगा जा बगवत गीता का पाट करता था और कहता था कि ये भगवत गीता का पाट करने का फल मैं बोरी वली वेश्ट में रहने वाले को प्रधान करता हूँ दूसरे दिन भगवत गीता का पाट करता था अब बोरी वली वेश्ट वाले को तिसरे दिन पाठ करके दैसर वाले को, मिलारोड वाले को, भाहिंदर वाले को ऐसे एक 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 करते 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 भगवत गीता का पाठ करते हुए पुरी दुनिया के जीव को यफ़ल प्रदान किया यहां तक कि जो पाप करके, गरहित कर्म करके नरक में पहुँच गए थे, फिर वो नरक में रहने वाले जीव के लिए गीता का पाठ करने लगा बोले हमारे बंदू जो नरक में हैं, उनके लिए मैं ये गीता का पाठ और इसका फल में उनको अरपन कर रहा हुए कुछ दिन के बाद नरक लोक में, पद्म पुराण में वरनन है, शिव जी ये कखा कहते हैं नरक लोक में भगवान विश्णु के चार दूत आये हैं यमराज जी खड़े हो गए पढाम कियें, बले आपने यहां आने का कष्ट किया भगवान विश्णु के दूतों ने कहा कि हमें भगवान विश्णु ने बेजा है, यह आपके नरक में जीतने भी जीव हैं, आप सब को दंडित कर रहे हैं, यह सब को वईकुंट में ट्रांसपर करो, सब को वईकुंट करो बोले ऐसा क्यों भगवान विष्णु नहीं कहा है कि जो जीव पाप करता है उसे नरक में दंडित करो मारो फीटो भगवान ने ऐसा मेसेज क्यों बेजा है बोले वैसे तो ये सब जीव ने बहुत पाप किया है लेकिन पुरुत्वी पर एक बहुत सुन्दर शुद्ध भक्त गीता का पाट करके वह सारा पल नरक वासियों को प्रदान करते जा रहा है इसलिए सब को वैकूंट में ले जाने के लिए हम आये है भगवान विष्णु के दिए नरक में रहने वाले सबी जीवों को वैकूंट में लेकर चले गए नरक में ताला लग गया अब तो यम्राजी भी फ्री हो गए तब एक दिन यम्राजी बगवान विश्णू के पांस गए प्रभू प्रभू आपने तो मेरी छुटी करवा दी मेरा बीजनस ही बंद करा दिया जितने भी लोग नरक में थे वह तो सब लोग वहिंकुट में ट्रांसपर हो गए तो प्रभू अब आपके आग्या हो तो नरक में ताला लगाया जाए अब बंद किया जाए भगवान ने कहा नहीं नहीं अम्राज जी ये तो नरक से जिवों को इसलिए बुलाया गया है क्योंकि पृत्वी पर वशुद्ध वक्त गीता का पाठ ये सब को प्रदान किया है लेकिन अभी अभी एक तो गंटे पहले वह पृत्वी में जो शुद्ध वक्त था गीता का पाठ कर रहा था उसकी मृत्य हो गई और वो स्वयम वैकूंट में आ गया है इसलिए अब तक के जो जीव थे वो तो बज गए लेकिन अब आने वाले कल्यूग में बहुत सारे ऐसे जीव होंगे पाप करेंगे लेकिन गीता नहीं पढ़ेंगे और गीता नहीं पढ़ने के कारण सब लोग नरक में आएंगे और वहाँ पर आपको उसे दंडित करना है तो आप लोग ने जो ताली वजाई है अब उसे वापस खीज लेजिए क्योंकि उस समय तो पापियों का उद्दार हो गया इस समय नहीं हो रहा है क्योंकि लोग गीता पढ़ते नहीं और पढ़ते हैं तो इसे जीवन में उतारते नहीं है तो इस प्रकार कहने का ताथ परिये यह है कि जो व्यक्ति गीता पढ़ता है स्वयम का उतार तो कर लेता है साथी साथ अपने परिवार वालों का अपने पित्रू का और इतना ही नहीं पूरे देश का उतार कर सकता है ये है श्रिमद भगवत कीता और ऐसे श्रिमद भगवत कीता पर आधारित हम सभलता की और हमारा कदम बढ़ाते जा रहे हैं आज तीसरा कदम है गज सत्र में आप सब लोगों ने श्रवन किया कि किस प्रकार श्रिमद भगवत गीता वेदो का सार है समस्त वेद पुराण उपनिश्यद यदि गाई के समान है तो ये भगवत गीता उस गाई के दूद के समान है पूरे शास्त्रों का ये सार है श्रिमद भगवत गीता और ऐसी वगवत गीता को समझने के लिए गूरू की आवशक्ता है बिना गूरू के हम वगवत गीता का ग्यान या संसार का अन्य किसी भी प्रकार का ग्यान प्राप्त नहीं कर सकते हैं कभी-कभी कुछ लोग कहते हैं कि बिना गुरु के भी ख्यान प्राप्त कर सकते हैं तर्क देते हैं मावारत में एकलव्यने गुरु के पुर नाए बिना यहीं वह कहा गुरु के पाप्त गया था यहकं चैसंग बात है एक लव्यने बिना गुरु बनाए बिना गुरु के पास जाए धनुष विद्या का ज्ञान प्राप्त तो किया बिना गुरु बनाए हम इस संसार का ज्ञान प्राप्त तो कर सकते हैं लेकिन उस ज्ञान को जीवन में एपलाई नहीं कर सकते हैं जीवन में उतार नहीं सकते हैं और आप जानते हैं एक लव्य ने ज्ञान तो प्राफ्त कर लिया पर अब परन्तु वो जीवन में उतार नहीं पाया गुरु चाहिए और कैसे गुरु होने चाहिए आपने कल श्रवन किया भगवान रुषव देव की पुत्र प्रभुद्ध रिशी कहते हैं तसमाद गुरु प्रपद्येत जिग्यासु श्रेय उत्तमम शाब्दे परेच निशनांतम ब्रह्मनी उपशम आश्रयां गुरु हूँ ऐसा होना चाहिए जो समस्त शास्त्रों को जाने समस्त शास्त्रों का ज्याता होना चाहिए शब्द ब्रह्म में शास्त्र में निशनांत शास्त्र में एक्सपर्ट होना चाहिए क्योंकि गुरू शास्त्र के ज्ञान से ही अपने सिश्य का उद्धार कर सकता है और साथ ही साथ बताया गया कि वह गुरू का भगवान के साथ प्रेम होना चाहिए तो यह तो व्याक्या होई भगवान रुश्यव देव के पुत्रों के बारा लेकिन एक प्रेक्टिकल रूप से जब हमें किसी भी प्रकार का ज्ञान प्राप्त करना हो या गीता या भागवत का ज्ञान प्राप्त करना हो तो कैसे गुरू के पांच जाना चाहिए तब शुमद वगवद गीता के सिद्धान और शास्त्र के सिद्धान का संकलन करके यह निश्चित किया गया है कि हमें जिस गुरू के शरण में जाना है जिस गुरू के पांच जाना है उस गुरू में कम से कम पांच योग्यता होनी चाहिए ऐसे तो गुरु में बहुत योग्यता होनी चाहिए परन्तु कम से कम पाज भी हो तब भी वह गुरु बनने के योग्य है सरवप्रदम हम जिस गुरु से ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं या ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं वह गुरु अपने आपको भगवान नहीं समझना चाहिए इस अंसार में प्राय देखा गया है कुछ गुरु गीता का भागवत का शास्त्रों का ज्यान देते हैं लेकिन ये ज्यान देने के बाद संसार से यश मान प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए अपने आपको भगवान मान बैठते हैं प्रतम सिद्दान की बात ये है अपने आपको भगवान मानने वाला कभी गूरु नहीं हो सकता है क्योंकि गुरु तत्व जो है ये एक अलग तत्व है गुरु कभी इस तत्व नहीं बन सकता है गुरु सदेव भगवान का दास होता है तब तुरंद लोग कहते हैं नहीं शास्त्र में तो लिखा है गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णो, गुरु देव, महेश्वरा, गुरु साक्षात, परव ब्रह्म, तसमे श्री गुरु बेनमा, कहते हैं नहीं शास्त्र में तो लिखा है गुरु ब्रह्मा, गुरु इश् परंद वक्तो शास्त्र में लिखा है लेकिन शास्त्र के इस श्लोक के कहने का भाव क्या है इस बात को समझना होगा शास्त्र में जब ये कहा गया गुरू ब्रह्मा तो इसका अरत है नहीं कि गुरू ब्रह्मा जी है गुरू चत्रु मुख हो गया शास्त्र के इस श्लोक का तात्पर यह है कि गुरु ब्रह्मा जितने पुझनिय है गुरु को ब्रह्मा की तरह आदर देना चाहिए गुरु विष्णु गुरु विष्णु नहीं है गुरु महेश गुरु शिवजी नहीं है गुरु विश्णु और शिवजी जैसे महान है यह शास्त्र के कहने का भाव यदि गुरु शिवजी होते हैं तो शिवजी का कार्य है प्रले करने हैं जब इस संसार की अवदी समाप्त होती है तब शिवजी यारह रुद्र के रूप में प्रकट होते हैं और बहुत बढ़ा आत्राणव नित्य करते हैं और इस संसार का प्रले करते हैं पुरे संसार में रहने वादे सभी जीओ का विद्वन्स कर देते हैं यदि गुरु शिवजी है यदि गुरु महेश है तो गुरु को कहिए जड़ा प्रले करके तो दिखाईए दुनिया पुरे संसार को मारने क पर्वाइबात दू रही एक-दो व्यक्ति को भी दि गुरु मार दाले जेल में लाना पड़े दो गुल गुर्व महश इतने आदरन हे नहीं है। गुरु विशनु नहीं है। विशनु जैसे पुझ नहीं है। गुरु कभी बगवान नहीं हो सकते है। अपने आपको भगवान करने वाला कभी गुरू है हमारे परमपरा में शिर प्रभुपाद जी के गुरू हुवे भक्ति सिद्धान सरस्वति मारा है जिसको सिम्म गुरू कहा जाता था शेर की तरह गरजना करते थे एक समय की बात व्रिंदावन में एक गुरू अपने आपक को तो यह पीक है कि और हजारु तिश्यों को साथ में लेकर चलता थी और बटी सिद्धान को इस प्रभुपाद के गुरू को पता चला कि की यह अपने आपको भगवान मांता है उससे नहीं गया और जो गुरू अपने आपको भगवान मांते थे उनके मुम में हाथ दाल वोदने instrument खोस्टेनी को यह और जोर से उसके दैडाद को कीषनेलागे जुद्र जॉड़ जूर आप तो भगवान ना भगवान को थोड़ी ना देर्द होता है मैंने छोड़ो छोड़ो मुझे दर्द हो रहा है जूझे फैर थो बगवान हो। बोले में घृवान नहीं हूं छोड़ो मुझे। तब भ्रक्ति सिर्दान महाराज ने का तुम बगवान नहीं तुम संसार में प्रचार क्यों करते ह। भगवान क्यों होते हैं वो कभी बूड़े नहीं होते हैं। इंदू hundred given chyld ktechnique noise तो भगवान एक अलग तत्व है गुरू कुछ अलग तत्वा है और जो गुरू अपने आपको भगवान मानते हैं वह गुरू गुरू नहीं है रथम योग्यता गुरू भगवान का दास होता है सत्वाशाद दूसरी योग्यता वह गुरू जिससे हमें गीता और अन्य ज्ञान प्राप्त करना है वह गुरू कृष्ण का भगत होना चाहिए कृष्ण का राम का या लक्ष्मी और विष्णु का भगत होना चाहिए आप कोगे आप राम और कृष्ण के वगता है इसलिए बोलते नहीं यह शास्त्र में लिखा है दो प्रमान दूंगा चेतने चरितामरित में लिखा है किबा विप्र किबा न्यासी केने शुद्र नहीं यही कृष्ण तत्व वेता सेही गुरु है जो कृष्ण के तत्व को पूर्ण रूप से जानता है सेही वही गुरु हो सकता है अन्यता नहीं और गुरु की जाती पाती नहीं देखी जाती है हम जब भी कोई गुरु बनाने जाते हैं तो उसकी जाती नहीं देखते हैं कि एक इस जाती का है अरे गुरु की बात आरे गर पर फरनीचर करना होता है या प्लास्टर करना होता है तो किसी को कॉंट्रेक्ट देते हैं और वो कॉंट्रेक्ट देती समय हम पुछते हैं कि भाई आप कौन सी जाती के हो है कभी नहीं है गुरु की जाती नहीं देखनी है गुरु का गुण देखना है क्या यह लुक scholत है राम का भक्त है विश्नु का भक्त है यदि रांड़ कृष्ण और विश्न का भक्त है तो निश्वीद्व गूरू है है और बगवतóm में भी कृष्ण कहते ऑसने सखा भक्त असी जो मेरा भक्त होगा वही गुरु बनने के योग्या है तो गुरु की दूसरी योग्यता और राम कृष्ण या विष्णु के भक्त होने चाहिए प्रतम योग्यता अपने आपको भगवान नहीं मानना चाहिए दूसरी योग्यता राम कृष्ण या विष्णु के गुरु की तिसरी योग्यता है वह गुरु जो उपदेश देते हैं उसका पालन स्वयम अपने जीवन में होना चाहिए संसार में कुछ गुरु ऐसे होते हैं जिसकी कथनी और करनी में बहुत अंतर होता है बोलते हैं कुछ करते हैं कुछ गुरु जो है आचार्य होना चाहिए एक आचार्य ही गुरु बन सकता है आचार्य के अर्थ क्या होता है आच नोती ये शास्तार्थम आचारे स्थापयत्वई स्वयम आच रते यस्मात आचार्य स्थेन किर्थितर जो शास्त्र को पड़े और शास्त्र की बात को स्वयम आचरते यसमाः शास्त्र की सिद्धान को स्वयम अपने जीवन में आचरन करके दिखाए और फिर दूसरों को उपधेश करें उसे आचारिय कहा जाता है इस अंजार में जो तथा कदीज गुरु है उपदेश तो बहुत बड़े बड़े देते हैं लेकिन स्वयम उसका आच्रन अपने जीवन में नहीं होता है एक बार एक महिला आपने छोटे से पुत्र को लेकर मंदिर में गुरुजी के पास गई का गुरुजी आप मेरे बेटे को समझाईए ये बहुत मीठा खाता है चोकले डितियादी बहुत खाता है डॉक्टर ने ना कहा है आप इसे उपदेश दो इसे समझाओ ने तो इसके दात में कीड़े हो जाएंगे गुरुजी ने कहा एक काम करो आप अगले संडे को आओ साथ दिन बीद गए एक सप्ता के बाद वो मैला अपने पुत्र को लेकर गुरुजी के पास गई और गुरुजी ने उस लड़के के मस्तक पर हाथ गुमाते हुए का बेटा चोकलेट नहीं घानी चाहिए चोकलेट गाने से दात सर जाते हैं किड़े हो जाते हैं उसे दर्द होगा और इतना सा कहने से वो बेटे ने उस बात को स्विकार कर लिया इतने दिनों से वह मां समझाती थी बैटा नहीं समझ रहा था लेकिन गुरुजी ने कहा तो बैटा समझ गया दो दिन के बाद वह महिला फिर से गुरुजी के पास गई गुरुजी मेरे मन में एक संचे हो रहा है बोले फिछले रविवार को जब मैं आपके पास आई और कहा कि इसको उगदेश दो तो आपने कहा कि साथ दिन के बाद आना और साथ दिन के बाद जब आई तो आपने किवल दो पाँच शब्द बोले और मेरे बेटे ने उसे स्विकार कर दी तो आपने ये बात साथ दिन पहले ही क्यों नहीं बताई तब गुरुन नहीं इतना ही कहा कि जब साथ दिन पहले आप मेरे पास आई थी न तब मैं भी चोकलेट खाता था कि मुझे भी चौकलेट खाने की आदत थी मैं भी बहुत मीठा खाता था अब जब में मीठा खाता हूं जब मुझे चौकलेट खाने की आदत है तो मैं दूसरों को वह उसकारिय से कैसे मुक्त करा सकता हूँ इसलिए साथ दिन तक मैंने उसको त्याग दिया और जब मैं इस बात पर द्रड़ हो गया यह मेरे जीवन में उतर गया तब मैंने इसको उपदेश दिया और इसने स्विकार किया ठीक उसी प्रकार इस संसार में जो गुरु उपदेश का पालन करने से पहले उस उपदेश को अपने जीवन में उतारते हैं अपने जीवन में आचरन करते हैं और फिर उपदेश देते हैं तो उस बात को व्यक्ति सीधा स्फिकार करते, जीवन में अपलाए हो जाते हैं चुन्नेवाले की स्वार्श यो है, इसलिए गुरु जो है आचार्य होने चाहिए, वे जो बोलते हैं, उसके उपर उनका आचरह होना चाहिए, ये हैं तिसरी योग्टा, और छौती योग्यता है गुरु की स्व्यम अपनी इंद्रियों के उपर वश होना चाहिए रूब गोश्वामी उपदेशाम रित में कहते हैं वाचो वेगम मनसक रोद वेगम जिवहाद वेगम उदरोपस्त वेगम एतान वेगान यो विशेत दीरद सरवात मिपाम पृत्वी ससिश्याद वही व्यक्ति इस पृत्वी में हम जिस गुरू के शरण में जा रहे हैं उनकी वानी वश में होने चाहिए वानी वश में होने का आरत हैं कुछ लोग वानी को वश में करने का आरत मौन कर लेते हैं वानी वश्मे करने का आर्थ मोन नहीं है वानी को वश्मे करने का आर्थ है सांसारी गोतिक चर्चान किये रहे इस वानी से मास्त्र भगवान का नाम और भगवान की कथा कही जा इसे कहते हैं वानी का सैयम वानी को वश्मे रखना था उस गुरू के पांस जाना होगा जो गुरू कृष्ण और कृष्ण कथा के लावा कुछ नहीं होता है मनसर उस गुरू का अपने मन के उपर वश होना चाहिए गुरू बोलते कुछ और है और मन कहीं और ही घुम रहा है मन वश में होना चाहिए मनसर क्रोध वेगम कभी गुरु नहीं बन सकता है क्योंकि जो स्वयम क्रोध करता है वो दुसरों को क्रोध जैसे विकारों से कैसे मुख पितरा सकता है क्रोध वेगम जीवहाद वेगम वह गुरु की जीवहाद अपने सैयम में होनी चाहिए जीवहाद सैयम में रखने का आर्थ है जीवहार लालसा इती उती धाय एस संसार में कभी कभी जीवहाद की बहुत लालसा होती है इती उती माने पाउबाजी खाऊं परादा खाऊं ये खाऊं मास खाऊं अंडा खाऊं इसे कहते हैं इती उती तो वह गुरु जिसकी जीवाँ उनके वश में होनी चाहिए और उदर उदर का वेग उदर के उपर सैयम होना चाहिए उदर के उपर सैयम का रहना चाहिए वही गुरु गुरु है जिसका बोजन संयमित होता है और उपस्त वेगम जनेंद्रियों के उपर उनका वश होना चाहिए तो वानी, मन, क्रोध, जीवहा, उदर और उपस्त ये छेंद्रियों पर जिसका वश होता है जिसका संयम होता है वही गुरु बन सकता है ये हैं गुरु की चोथी योग्यता है, सबको याद रहने चाहिए, प्रथम योग्यता है, अपने आपको भगवान नहीं मानना है, दूसरी योग्यता है, कृष्ण, राम या विष्णु का भगत होने चाहिए, तिसरी योग्यता है, वह जो बोलते हैं, उसका आचरण अपन जीवन में होना चाहिए और चोथी योग्यता है क्या है कि अपनी इंद्रियों पर संयम होना चाहिए गुरु की पाच्वी योग्यता है कि वह संप्रदाई के अंतर्गत होना चाहिए यह मैं नहीं कह रहा हूं यह जो भी योग्यता है शास्तर में बताई गई है पद्मपुराण में वेद व्यासी लिखते हैं गुरु सम्प्रदाई के अंतरगत नहीं है जो गुरु संप्रदाई के अंतरगत नहीं है ऐसे गुरु से मंत्र ग्रवन करते हो या ज्ञान प्राप्त करते हो तो संप्रदाई से विहिन गुरु से मंत्र और ज्ञान प्राप्त करने से हमारी उन्नती कभी नहीं हो सकती है कोई एरे गेरे गुरु के पांस नहीं जाना होगा जो गुरु संप्रदाय के अंतरगत गुरु सिश्य परंपरा में है वही गुरु हमारा उद्धार कर सकता है ऐसा पद्म पुराण में कहा गया है कि संप्रदाय विहीन संप्रदाय से जो विहीन है ऐसे गुरु का मंत्र या उपदेश निश्पल मतर निश्पल ल्याता है इसलिए वह गुरु संप्रदाई के अंतरगत होना चाहिए वेद्व्यासी लिखते हैं इसलिए कल्यूग में भगवान सी कृष्ण ने चार संप्रदाई का निर्मान किया है अतह कलो भविशती चत्वार संप्रदाई न देखिए श्लोक है न स्क्रीन पर पद्वा पुराण में लिखा है चत्वार संप्रदाई न इस संसार में केवल चार ही संप्रदाई है चत्वार माने चार आज तो कई लोग कहते हैं कि हम इस संप्रदाई में हम इस संप्रदाई में आज एक नया संप्रदाई खुला है, हम लोग उसमें जाने वाले हैं, यह संप्रदाई कोई भेलपुरी की दुकान नहीं है, कोई भी खोल कर बैठ जाए, यह संप्रदाई का निर्मान भगवान के द्वारा होता है, परन्तु कल्यूग में अल्पभुत्य के कारण, सब और जो अश्रदालू है, जो अंत्श्रदालू है, वे ऐसे संप्रदाई में जाकर दिख्ष्या सिख्ष्या लेते हैं, और उसके जिवन की न तो उन्नती होती है न उसका उद्दार हो सकता है, कहते हैं केवल चत्वार संप्रदाई न केवल चारी संप्रदाई हैं कलीूग और वे कौन से हैं अगले श्लोक में पद्मपुराण में वेद व्याज लिखते हैं वे चार संप्रदाय कौन से श्री ब्रह्म रुद्र सनकर वैश्णव शीति पावना भगवान ने चार लोगों को ज्यान दिया जिससे चार संप्रदाय का निर्मान हुआ और भगवान से क्रिष्ण ने किन किन को ज्यान दिया बोले श्री श्री माने लक्ष्मी लक्ष्मी जी को ज्यान दिया और लक्ष्मी जी को ज्यान दिया जिससे श्री संप्रदाय का निर्मान हुआ दूसरा है रुद्र परि ब्रह्म भगवान से कृष्ण ने ब्रह्माजी को ग्यान दिया जिसे ब्रह्म संप्रदाय का निर्माण हुआ फिर तिसरा है रुद्र कृष्ण ने शिवजी को ग्यान दिया जिसे रुद्र संप्रदाय का निर्माण हुआ और चोटा है सनक, सनक, सनातन, सनन्दन ये ब्रह्मा जी के चार पूत्र चतुष कुमार कृष्ण ने इनको ग्यान दिया जिसे कुमार संप्रदाई का निर्मान हुआ बस ये चार लोगों को ग्यान दिया मानो पद्मपुराण में प्रश्ण उठाया जाए कि कृष्ण ने चार को ही क्यों ग्यान दिया वेदव्याजी लिखते हैं शिती पावना क्योंकि ये चार जो है पुरे भुमंडल को शितीज माने भुमंडल पुरी पुरुथ्वी को पवित्र करने वाले है पावना मने पवित्र तो ये चार लोग और ये चार संपरदाईग पुरे भुमंडल को पवित्र करने वाले है चत्वा रस्ते कलो भव्य ही उतकले पुरुशोत्तमा और हजारो हजारो करोडों वर्ष पहले ये भविश्य वानी कर रहा है इस पद्मपुराण में अगले श्लोक में कहते हैं रामानुजम श्रिही स्वी बले श्री संपरदाईगे कल्यूग में वेश्य चांसिलर होगे श्रिपाद रामानुजाचारिय ये पद्मपुराण में लिखा गया है श्री संपरदाईगे वेश्य चांसिलर होगे रामानुजाचारिय स्वी चक्रे मदवाचाडिय है और ब्रह्म संप्रदाय के वेश्चासिलर होगे मदवाचारिय चत्व निम्बा दित्यम चतूक्षन और रुद्र संप्रदाय के कल्युग के वेश्चासिलर होगे निम्बा का चार्य भक्तो ये शास्त्र का प्रमान है ये सबूत है इस कल्यूग में केवल चार ही शुद्ध संप्रदाय है जिससे आप शुद्ध ज्यान प्राप्त कर सकते हो और भगवान की प्राप्ति कर सकते हो और वो संप्रदाय है ब्रह्म संप्रदाय, रुद्र संप्रदाय, श्री संप्रदाय और कुमार संप्रदाय आईए इस चार संप्रदाय के विश्य में संक्षित में आपको कह दो कुमार संप्रदाय के वेश्यांसिलर हुए निंबा का चारिय जिन्होंने वश्नव धर्मका इस भगवत गीता और सनातन धर्मका बहुत सुंदर प्रचार किया लेकिन इस धर्मका प्रचार प्रसार वरतमान में यदि देखा जाए तो इतना नहीं है प्राय ये संप्रदाय वरतमान में लुप्त हो चुका है बहुत कम जगह पर यह देखने मिलता है हम लोग कुछ समय के लिए पहले राजस्थान गए थे मैंने मेरे जीवन में एक बार मत्र राजस्थान में निम्बा का चारिया क्रिष्ण सर्वेश्वर का मंदिर का दर्शन किया बहुत कम प्रचार प्रचार है प्रायर लूपत है यह संप्रदाय इसलिए हम यदि चाहे के इस निम्बा का चारिया इस कुमार संप्रदाय से ज्यान ले तो यह मुश्किल है तत्पश्यात दुसरा संप्रदाय है श्री संप्रदाय क्रिष्ण ने लक्ष्मी जी को ग्यान दिया जिसे श्री संप्रदाय का निर्मान हुआ और उसके वेश चांसिलर हुए रामानुजाचार्य और रामानुजाचार्य ने बहुत सुंदर परंपरा चलाई इस संप्रदाय में यदि कोई ज्ञान ग्रहन करता है तो वह शुद्ध पुरुन ज्ञान ग्रहन कर सकता है और भगवत दाम की प्राप्ति कर सकता है परन्तु ये संप्रदाय का प्रचार मात्र भारत में और वह भी श्री रंगम में है इसका विस्तार ज्यादा नहीं है तत्पशात तिसरा संप्रदाय है रुद्र संप्रदाय क्रिष्ट ने शिव जी को ग्यान दिया जिसे रुद्र संप्रदाय का निर्मान और इसके वेश चांसिलर कल्यूग में हुए विष्णु स्वामी इन्होंने बहुत सुन्दर प्रचार प्रसार किया और आगे चलकर चेतनिय महाप्रभू भग्वान से क्रिष्ण कही कहने से शिवाद वलवाचारिय इस रुद्र संप्रदाय के अंतरगत पुरुष्टी संप्रदाय की स्थापना करें तो इस प्रकार ये ये कृष्ण के द्वारा प्रमानित संप्रदाय है इस रुद्र संप्रदाय में यदि कोई व्यक्ति ज्ञान ग्रहन करता है तो वह शुद्ध और पूर्ण ज्ञान ग्रहन कर सकता है लेकिन इस रुद्र संप्रदाय में वर्तमान में ये देखा गया है कि रुद्र संप्रदाय के भक्तों का जो मूड है जो कारिय है ये प्रचार प्रशार करने का नहीं है वे लोग बगवान की शुद्ध वक्ती करते हैं लड़ू गुपाल की शुद्ध सेवा करते हैं लेकिन इनका कार्य प्रचार करना नहीं उनके समाज में जो है वो है उनको सेवा इत्यादी सब मिल सकती है एक बार में सोलापूर में महाराश्ट के एक गाउं में गया था वहां पर रुद्र संप्रदाई के अंतरगत फुरुष्टी संप्रदाई वालों ने मुझे अमंतरित किया हमारा प्रवचन था और उन्हें मुझे बहुत संद्र बाद बताई प्रभूजी यहां पर इतनी बड़ी जगाह है और यहां पर हजारों लोग एक साथ बैठ सकते ह जाने हैंे लेकिन हमारे पास्स आपकी तरफ प्रवचन करने वाले कुई है। हमारा उद्देश है, लोगों को प्रवसाद खिलाना फगवान का धर्शन कराना हुअ है तो मैं ने experience है प्रवचन करना प्रचार करना है बोले तो कहते हैं प्रभुजी हम और आप मिल जाते हैं हम लोग प्रशाद खिलाते रहेंगे और आप प्रवचन करते रहें तो इस प्रकार रुद्र संप्रदाई से यदि ज्ञान ग्रहन करेंगे तो शुद्ध मिलेगा परंतु उनका मूल प्रचार करने का नहीं है इसलिए वर्तमान में इनके संप्रद में आना बहुत मुश्किल है तब हमारे पाश किवल एक संप्रदाई बचाँ वहें ब्रह्म संप्रदाई बग्वान ब्रह्म संप्रदाय का निर्मान और इसके वैश चांसिलर होवे मदवाचारिय और मदवाचारिय ने बिलकुल कृष्ट ने जो ज्यान ब्रह्मा जी को दिया था ब्रह्मा जी ने वह ज्यान नारज जी को दिया नारज जी ने वही ज्यान वेद व्याज जी को दिया और वेद डिया कैंद्बदाशार्य ने वहीक्णत पद्वनाब को दिया मिध्व tapa नयंती नरहरी को दिया देंखिए एक कितनी शुद्ध परंपरा है क्रिष्णा के द्वारा चार लोगों को डिया गया और कृस्ण ने ब्रह्मा ब्रह्माने नारद नारद ने व्यास वेधवयाश ने मदवाचार है मदवाचारे ने पदमनाव ठो दिया और जो ज्ञान कृष्ण नि प्रभामा को दिया था क्योंकि गुरु शिष्य परमपरा में वो ज्ञान आ रहा है इसलिए वही ज्ञाण पदमनाव के पास आया बगत ये गुरु सिश्य परंपरा जो है एक लिंक है इसके द्वारा शुद्ध ज्यान जो बगवान से निकला है वो शुद्ध ज्यान नीचे उतरता है भुद्धारण के तर पर मालो ये पाँच माले की बिल्direं Pakistan माले पर जंद्रेटर है और वहां ज्युकिद्ध आ रहा है इंचये कि तो वहां है य वायर में 200 वोट है और यहां पर यह दिनीचे चेक करेगे तो यहीं पर भी 200 वोट ही होगा क्यों क्योंकि यह वायर जो है बिलकुल वहां से जोइंट है ठीक उसी प्रकार भगवान सी कृष्ण की गुरु सिश्य परमपरा से जो जोइंट है जो जुड़े हुए है वो सब के पास जो ज्यान क्रिश्ण के पास है वही ज्यान सभी गुरु सिश्यों के पास हो सकता है पदमनाव के पास आया पदमनाव के सिश्य हुए नरहरी वह ज्यान नरहरी के पास नरहरी ने वही ज्यान मादव को दिया मादव ने अक्षव्य को दिया अक्षव्य ने जैतिर्थ को दिया जय तिर्थ ने वही ज्यान ज्यान सिंदु को दिया ज्यान सिंदु के शिश्य वे विद्यानिदी विद्यानिदी के राजेंद्र राजेंद्र के जय दर्म जय दर्म के पुर्शुत्तम के शिश्य वे ब्रह्मन्य तिर्थ और वही ज्यान ब्रह्मन्य तिर्थ ने व व्यास्तिर्थ को दिया व्यास्तिर्थ के शिश्यों वे लक्ष्मिपति ये पूरी घुरु शिश्य परंपरा शुद्ध परंपरा लक्ष्मिपति ने वही जान माद्वेंद्रपुरी को दिया मादवेंदरपुरी से वहियान इश्वरपुरी के पास आया इश्वरपुरी तक ये परंपरा पर्फेक्ट चली और इश्वरपुरी बहुत बूड़े हो चुके थे और इस ब्रह्म संप्रदाय का प्रचार ठीक से नहीं कर पा रहे थे तब भगवान ने अपने धाम में देखा कि आज कल्यूग में एक संप्रदाय जो बहुत फल पुल रहा है लेकिन वो भी लुप्त होने जा रहा है भगवान ने सोचा कि ये ठीक नहीं है तब साक्षात इस कल्यूग में आज से पात्सो अठाइस वर्ष पहले भगवान सी कृष्ण ही चैतन्य महाप्रभू के रूप में आये और वह भगवान सी कृष्ण ने अपने आच्रण से कल्यूग के जीवों को दिखाया कि ये जो कृष्ण से परंपरा चली आ रही है ये बिलकुल शुद्ध परंपरा है और चैतन्य महाप्रभू ने अन्य कोई संप्रदाय की स्थापना किये भिना ये जो परंपरा आ रही थी उस परंपरा में इश्वर पूरी से चैतन्य महाप्रभू ने ज्यान ग्रहन किया यह दपी महाप्रभू स्वयम ज्यानी है लेकिन परंपरा को बरकरार रखने के लिए चेतनी महाप्रभू उसमें आये भगवान आये और जैसे ही चेतनी महाप्रभू इस परंपरा में आये यह परंपरा फिर से रिफ्रेश हो गए कभी-कभी हमारे कॉंप्यूटर में कुछ ह हैं हो जाता है पोज हो जाता है तो हम रिफ्रेश कर देते हैं एफ पाई दबा कर तो चैतनिय महाप्रभु जैसे ही संप्रदाय में आये तो यह जो परंपरा थी बिल्कुल रिफ्रेश हो गए फिर से वह पावर वद्रड़ता आगे और यह परंपरा आगे बढ़ रही है चै कृष्ण दास के सिश्य होए नरुत्तम दास नरुत्तम दास के सिश्य होए विश्वनाथ चक्रति ठाकुर विश्वनाथ चक्रति ठाकुर ने वही ज्यान जगनात बाबाजी महाराज को प्रदान किया जगनात बाबाजी महाराज के सिश्य होए भक्तिविन ठाकुर महारा कि वहीं जो क्रिष्ण ने ब्रह्मा्जी को ज्ञान दिया था क्योंकि यह सब गुरु पर्मकरां से जुडवा है इसलिए वही ज्नठ बक्ति-स शिद्दान्स सरुसरी ठाकूर के पास आया गर्षिज्वदास भाजी महाराज के से सिश्य हुए बक्ति-स बदू और ये भक्ति सिद्दान सरस्री ठाकूर महाराज के सिश्य हुए अंतराश्रिय कृष्ण भावनामरिज संग के आचारिय ऐसी भक्तिविदान स्वामे शिल प्रवपाद यही ज्यान गूरु शिश्य परंपरा के द्वारा शिल प्रवपाद जी के पास आया और शिल जहां बैटकर ये ज्ञान प्राफ्त कर रहे हैं ये शिल प्रभुपाद जी की क्रिपासे ये उनकी लेखनी और उनकी वानी के द्वारा हम ज्ञान प्राफ्त कर रहे हैं इसलिए हमारे पांस जो अभी वर्तमान में ज्यान आ रहा है ये शिल प्रवपाद ची के द्वारा दिया गया ज्यान आ रहा है जैसे हमारा काम तो पोश्ट मेन का हैं यह लाल जोईन प्रभू नहीं बोल रहा है यह शिल प्रभपाद बोल रहा है क्योंकि उनकी वानी, उनकी किताब और उनके प्रवचनों को सुनकर बोला जारा है इसलिए यहाँ पर इसकोन में जो ज्यान दिया जारा है यह बिल्कुल शुद्ध विशुद्ध ग्यार है, क्यों? क्योंकि शिल प्रभुपाजी जो है गुरु शिश्य परंपरा के अंतरगत है, तो इस प्रकार गुरु शिश्य परंपरा के अंतरगत जो है, उनी से हम ज्ञान ग्रहन कर सकते हैं, और कल्यूग में मात्र चार संप् इसलिए संप्रदाय का नाम हो गया ब्रह्म मद्व संप्रदाय और आगे चलकर इसंप्रदाय में चैतनिय महाप्रभु आये चेतनि महाप्रभु का जन्म गौड देश में हुआ इसलिए हमारे संप्रदाय का नाम हुआ ब्रह्म मद्व गौडिय संप्रदाय ब्रह्म मद्व गौडिय संप्रदाय की तो इस प्रकार ब्रह्म मद्व गौडिय संप्रदाय के अंतरगत शुद्ध ज्यान ग्रहन करने की विदी बताई जा रही है बगतो हम सब लोग बहुत भाग्यशाली है इस पूरे ब्रह्मान में हम इतने भाग्यशाली है कि आज हमें एक शुद्ध विशुद्ध गुरुशिष्य परमपरा के अंतरगत गीता का शुद्ध ग्यान ग्रहण करने का उसर प्राप्ट हुआ है और इस प्रदमपरा के द्वारा धान करेंगे तो किभल ज्ञ्न की नहीं यह जान विज्ञान के रूप में हमारे जिवन में उतरेगा हमारा रधी परिवर्तन होगा गा एक वह तृष्च चार संप्रदाय के अंतरगत और चार संप्रदाय के अंतरगत गुरु शिष्य परमपरा में हमें जिसको गुरु बनाना है हमें जिससे ज्ञान प्राप्त करना है हमें जिससे दिक्षा लेनी है उसे पूछन चाहिए आपकी गुरु कौन है आपके गुरु कौन उनके प्रावल लिंग यदि कृष्ण के पांस पहुच रही है तो वह वैलिड संप्रदाय है बाकी सब इन्वैलिड है यह पद्म पुरान का कहना है इसले बगतों बुद्धिमान बनना होगा किसी भी जगह पर बैठ नहीं जाना चाहिए टीवी की कोई भी चैनल शुरू करके नह नहीं इसी संप्रदाय विहिन संप्रदाय के अंतरगत कोई गूरू नहीं है और वह यदि ज्यान दे रहे हैं तो उसके मुझ से एक मिनिट भी नहीं सुनना चाहिए तो मानलों हम तर्क करें नहीं नहीं वो तो आपकी तरह ही बोलते हैं वह भी बागवत और गीता ही बोलत लेकिन वह संप्रदाय के अंतरगत नहीं है वह गूरू सिश्य परमपरा में नहीं है इसलिए उनमें कुछ ना कुछ घड़बड है पद्म कुरान में प्रमान दिया गया है इस लोप में कहते हैं जैसे दूद में बहुत गूर है परन्तु उस दूद को यदि सर्प स्पर् किया हुआ दूद जहर हो जाता है वैसे बागवत और गीता महान ग्रंत हैं लेकिन किसी गलत गुरू के मुख से यदि हम सुनते हैं तो निशित हमारी बुद्धी भ्रमित हो सकती है हमारा जीवन अदोगती की और जा सकता है इसलिए हमें जो भी सुनना है सबसे पहले परक अधियता है बोले पानी प्यों चान के गुरू करो जान के हम लोग पानी कितना चान कर भीते हैं आज तो आरो सिस्टम घर पे लाकर रखते हैं उसमें तीन वह होता है 70% पानी निकल जाता है 30% 25% बचता है पानी कितना चान चान कर पीते हैं लेकिन गूरू बस रास्ते में चलते गुरु बना लेते हैं नहीं गुरु को परक्र जानकर गुरु बनाने से पहले हजारों बार सोचना चाहिए और बिल्कुल परक्र गुरु को बनाते हैं आज हमें मनलो कोई सोना खरीदना है मनलो आपको हीरा खरीदना है आप बाजार में गये और दुकान वाला आपको अव हाहा कि ये एक लाग का हीरा है आप तरब खील नए पहले उनको प्रखेंगे जो हीरा को जानता है उसके पास जाएंगे यह तो सभी है इसमें कोई जीरम तो यह पिला तो नहीं है ये विघड तो नहीं जाएगा ये पूरा परकने के बाद उस हीरे को वह हम खरीदते हैं ठीक उसी प्रकार गुरू हमारे आध्यात्मिक जीवन में अग्रसर होते हैं यदि गुरू गलत मिल गए तो हमारे आध्यात्मिक जीवन मेंальное पूल स्टोप लग जा ही दाम अंधकार की ओर से प्रोलन नहीं दे रहा हूँ कि गुरू बनाओ मुझा चाहिए और वो जो व्वार्डेश देते हैं उसका पालन अपने जेवन में होना चाहिए कम से कम 6 इंदरीएं के ऊपर उनका वश होना चाहिए और चार संप्रदाई की अंतरगत गुरु सिश्य परंपडा में होने चाहिए इस प्रकार ये गुरु की योग्यता है बनाना चाहिए लेकिन हमारे गाहों में एक गुरु आये थे हमको कंटी पहना कर चले अब क्या करूं मैंने तो गुरु बना लिया है लेकिन जब मैं देखता हूं या जब मैं देखती हूं तो मैंने जिसको गुरु बनाया है उसमें ये पांच में से एक भी योग्यता नहीं कभी कभी ऐसा होता है अज्ञान में और मोह में हम किसी साधारन व्यक्ति को किसी अन्य को गुरु बना लेते हैं और फिर हमारे मन में भय होता है कि हमने जिसको गुरु बना लिया उसे हम कैसे चोड़ सकते हैं या कुछ लोग प्रश्ण पुछते हैं कि प्रभुजी हमने गुरु बना लिया है लेकिन उनमें योग्यता नहीं है तो हम क्या करें तो इस प्रश्ण का उतर में नहीं दूगा वेद व्याज जी देंगे क्योंकि में दूगा तो शायद आपको बुरा भी लग सकता है प्रभुजी क्या बोलगा है वेद व्याज जी पद्म पुराण में लिखते हैं स्क्रीन पर आप देख सकते हैं अव वैश्णव उपदिष्टेन मंत्रेन निरयम व्रजेत पुनश विजिना सम्य ग्राहिये वैश्णवाद गुरोग है स्क्रीन पर श्लोग बले अव वैश्णव उपदिष्टेन मंत्रेन निरयम व्रजेत यदि आपने किसी को गुरु बना लिया है और वह अव वैश् पुनिश्यमाने फिर से आपको किसी शुद्ध गुरु के पांच जाना चाहिए और उसे अपना गुरु बना लेना चाहिए यह शास्त्र में लिखा है एसा नहीं कि गलत गुरु मिल गये तो बस अब तुम बनो गुरु हम बने चेला हम दोनों मिलकर करे ठेलम ठेला थेलम ठेला नहीं होना चाहिए यदि पता चल गया कि हमारे गुरु में योग्यता नहीं है तो पुनश्य विदिना सम्यग फिर से हमें किसी शुद्ध गुरु के पांच जाकर ग्राहियत वश्नवात गुरु ऐसे शुद्ध परंपरा में किसी गुरु को स्विकार करना चाह और गुरु को ग्रहन करने के लिए शिष्य की क्या योग्यता होने चाहिए इसका वर्णन सुनी अब तक तो गुरु को बहुत परखा बहुत जाना तो गुरु की योग्यता तो पता चल गए शिष्य में क्या योग्यता होने चाहिए शिश्य की योगेता भगवान सी कृष्ण भगवद गीता में ही बताते हैं तद्विद्वी प्रणी पातेन परिप्रश्णेन सेविया उब्देख्षंती तेगिनानम ज्यानियन स्तत्व धर्शिन तद्विद्वी प्रणी पातेन परिप्रश्णेन शिश्य की प्रतम योग्यता होने चाहिए कि उसमें जिग्यास होने चाहिए शिश्य जिग्यास होना चाहिए ऐसा नहीं मरा हुआ सीर लटका कर गुरू के पास जाए गुरू के पास जाए तो जिग्यासा लेकर जाना चाहिए उतकंटा होनी चाहिए आप देखिए अर्जुन की कितनी जिग्या सा थी कि है कृष्ण ये श्रेयस ये ब्रुही आप बोलो आप मेरे मेरे कल्यान के लिए कुछ उपदेश दो कितनी उतकंटा थी अर्जुन की वहाँ परिक्षित माराज की कितनी उतकंटा थी है शुक्दय गोस्वामी आप कता सुनाईए बले मैं भूखाओं प्यासा हूँ मुझे भूख प्यास नहीं है कता सुनाईए वहां रामायन में भरतवाज रिशी की कितनी बड़ी जिग्यास आप रामकदा सुनाईए शिश्य की प्रतम योग्यता है गुरू के पास जब जाए तो जिग्यासा लेकर जाए कैसी जिग्यासा कहते है उत्तम श्रेय जिग्यासा ऐसी जिग्यासा नहीं गुरू जी अब रिलाइंस का बोड़ डाउन हो गया है अब कौन सा शेर लूँ है खाकरा का धंदा ठीक से नहीं चल रहा है था पंद का शुरूपर में कुछ लोग्लों के पाऊस एसी जिग्यासा लेकर जाते है फ्रण्तों कि गीता में कहा गया है उत्तम श्रेय जिग्यास शिश्य जो है उत्तम श्रेयाज होना चाहिए उत्तम श्रेय माने एक जीव का सबसे बड़ा श्रेय सबसे बड़ा कल्यान है भगवान के प्रती प्रेम है एक सिश्य को इस जिग्यासा को लेकर गुरू के पास जाना चाहिए गुरुजी मेरा भगवान के प्रती प्रेम कैसे बढ़ेगा मैं प्रभू के प्रति कैसे अग्रसर होंगा ऐसी जिग्यासा को लेकर गुरू के पास जाना हो जैसे सनादन गोश्वामी गया थे कि हे प्रभू मैं दुखी क्यों हूँ मेरा प्रेम कैसे बढ़ेगा इस प्रकार से जिग्यासू होना चाहिए और गुरू के मुक्सि उबदेश सुनने की उतकंठा होनी चाहिए एक लालसा होनी चाहिए वेदों में एक प्रश्ण उठाया गया है कि भगवान की प्राप्ति करने के लिए या शुद्ध गुरू की प्राप्ति करने के लिए क्या उसका मुल्य क्या चुकाना होगा तब शास्त्र ने जवाब दिया कृष्ण भक्ति भाविता मती कतिताम यदी कुतोपी लब्यते ये भगवान की शुद्य भक्ति भगवत प्रेम भगवान का दाम और पूर्ण रुप से सफलता प्राप्त करने के लिए एक ही मुल्य चुकाना होगा यह सकसेस होने का दाम गुरु के पास जाकर उठकंठा होने चाहिए गुरु जे आप उठकंठा कैसे पता चल जाती है गुरू उबदेश देना शुरू करे उसके आदे गंडे पहले श्रोता आकर बैठ जाए आज तो कल्यूग में इतना स्टांडर गिर गया है गुरू आते हैं गंडे के बाद श्रोता आते हैं अब बताए कहां ये उतकंठा है उतकंठीत होना चाहिए दोलुपता होनी के संसिद्धी वह व्यक्ति पूर्ण रुपसे सिद्धी प्राप्त कर लेगा तो सरव प्रतम सिश्य की योग्यता है गुरू के पास जिग्यासा लेकर जाए शुद्ध जिग्यासा दूसरी योग्यता है प्रणी पातेन जब गुरू के पास जाते हैं तो नम्रता से जाए ऐसे सीना खोल करने गुरुजी आ गया हूँ कुछ काम है तो बताओ नंबर तासे प्रणी पातेन जुकते हुए दोनों हाथ जोड़ कर गुरुजी गुरु के सामने नंबर रहना होगा तब गुरु की कृपा मिलेगे नर्तम दाश ठाकुर ने प्रेम बती चंदरिका में बहुत संदर बात बताई कि गुरु जो है बहुत करुणा के सिंदु है श्री गुरु करुणा सिंदु गुरु देव में बहुत करुणा वरी हुई है करुणा के सागर है लेकिन वह गुरू की करुणा किसके उपर बहती है अधम जनार बंदू श्री गुरू करुणा संदू अधम जनार बंदू गुरू की करुणा अधम जनों के उपर ही बहती है इसलिए गुरु के पांस जब जाया है तो हमारे पांस जो भी ज्ञान है पद प्रतिष्ठा मान ये सब कुछ छोड़कर एक मुड्ड बनकर एक मुर्ख बनकर नंब्र बनकर हमबल बरकर जाना चाहिए दुनों हाथ जुक कर तो कि ये क्रिपा का सुभाव जो है पानी की तरह है पानी को आप छोड़ोगे तो वह नीचे की और जाता है वैसे गुरुदेव जब क्रिपा करते हैं नीचे की और जाते हैं जब शिश्य जूक कर बैठता है तब उनमें क्रिपा आती है का आउने नमबर दाव नी चाहिए नम्बर होकर और गुरु के पांसे आप तब गुरु की पांसयां आप गैसे दास्यजंस भाव से ये तो गुरु की षेवा करते हैं गुरु का गुरू बनकर, देखो हमने भी गुरु को एक लाक रुपया दिया है, गुरु की सिवा की है हमने, नहीं, गुरु की सिवा करनी चाहिए दास से बनकर, क्योंकि इस संसार में गुरु ने जो हमको दिया है, उसका रेज जीवन में कभी नहीं चुका सकते है, यह आत्मा जो जड़ दे में फसा हुआ है इस आपल दे से निकालकर भगवान का धाम देने वाले गुरु यह साक्षात वैकुंध पती भगवान दिने वाले गुरु देव ह उनका रिणम कभी नहीं चुगा सकते हैं, लेकिन फिर भी उस गुरू के प्रतीश सेवा की भाव ना होनी चाहिए, और सेवा दो प्रकार से होती है, वानी सेवा और वपू सेवा, वपू माने गुरू के शरीर की सेवा, वान लोग गुरू बिमार हो गए तो उसको हस्पिट में लेकर जाना है, गुरू के चरण दूख रहा हैं तो उनके चरण दबाना, देखो इनकी गहराय में यदि नम जाए, तो गुरू की सेवा में भी बुद्धी मानी होनी चाहिए, जब कोई व्यक्ति गुरू के निकट होता है, उनके शरीर की शारीरिक सेवा करता है, बु गुरुजी की द्यान में ते आखे बनती आगे आखे खुली तो पता चला थेली गिर गई है गाड़ी वाले को रुकाया और शिश्य को कहा तुम्हें जानते नहीं हो कि थेली गिर गई तो रुकाना चाहिए शिश्य नीचे गया थेली को लेकर बैढ गया वोगे तो गोड़ागाड़ी थोड़ी आगे चली गुरू का गमचा गिर गया गुरुजी ने आख खोली देगा गमचा नहीं पुरन फिर से शिश्य को दाटे अरे मुर्व तुम जानते नहीं हो जो भी वस्तु गिर्जा है उसे उठा लेना चाहिए मैं द्यान में बैटा हूँ वो एक्षमा किजी गुरुजी गमचा उठा कर लेकर गुरुजी द्यान में बैढ गया है आखे बंद होई गोड़ा गाड़ी चल रही है उतने में गोड़ा ने मल छोड़ा शिष्य ने कहा रुको शिष्य नीचे उत्रा और वो मल को लेकर आया गुरुजी आपने कहा था न जो गीरा उसको लेकर आना कुछ शिष्य ऐसे होते हैं दो शिष्य गुरु के चरण दबा रहे थे गुरुजी ने बाट दिया था यह दाईना तुम्हारा है, यह राइट पाम तुम्हारा, लेफ वाला तुम्हारा, दुनों चरन दबाने, और रोज शाम को साथ बजे चरन दबाने के लिए आते थे, एक दिन क्या हुआ, गुरु का मोड मूड हुआ, तो गुरु यह चरन को इसे करके सो गए थे, चोंकडी खुल गई, दूसरा सिशा है, तो क्रोधित हो गया, तुने मेरा चरन क्यों दबाया, बोले हो गया है, नहीं, यह मेरा चरन है, मेरा चरन क्यों दबाया, बोले दबाया, क्या कर लेगा, बोले क्या कर लूँगा, एक दंडा लिया, तुने मेरे चरन को दबाया न, मैं तेरे उसके चरण को मारूगा जोर से मारा, दूसरे ने उसके चरण को मारा, गुरु जी के चरण में फैक्चर कर दिया दोने मिलकर, गुरु की सेवा करने में भी बुद्धिमानी होनी चाहिए, अक्सर खुश लोग जो गुरु की निकट रहते हैं, उसे बहुत बुद्धिमान ब ये वपू सेवा जो है इस सेवा के द्वारा हम गुरू के मन को जीत सकते हैं। हमारे इतियास में नरुत्तम दाश ठाकूर नाम के एक गत्ती हुए थे। बहुत धनी परिवार से थे। इनकी उच्छा होई कि मैं लोकनाध गोस्वामी से दिक्ष्या गरहन करूं। लोकनाध गोस्वामी को अपना गूरू बनाऊं। लेकिन लोकनाध गोस्वामी जो थे हैं वे किसी को शिष्या नहीं बनाते थे। अपने आपको भगवान का दास समझते थे। नरतमदास बार बार गए कि आप मुझे अपना सिश्य बना लिजे बोले नहीं मैं नहीं बनाओंगा आप किसी और के पाँ जाकर दिक्षा ले जब बार बार विनंती करने पर भी लोकनाद गोस्वामी ने उनको दिक्षा नहीं दे तब नरतमदास ठाकूर ने जीव गोस्व के कहने पर लोकनाद गोस्वामी की सेवा करना शुरू लाक में रोज सुमख शोच करने के लिए अपने आश्रम से दूर जाते थे दूसरे दिन सुबह शोच करने के लिए जाए इनके पहले ये नरुतम दास पहुंचकर वे शोच का सारा स्थान साफ करके रख दे थे रोज अपने गुरु के शोच करने के स्थान को साफ करते थे और लोगनाद गोश्वामे ने देखा कि ये रोज रोज इस थान को कौन साफ करके जा रहा है फिर एक दिन लोगनाद गोश्वामे ने पता लगाया कि ये तो नरुत्म दास यहां पर आ रहा है और इतनी निकृष्ट सेवा कर रहा है तब लोगनाथ गोश्वामी के आँख में आसु आ गया और लोगनाथ गोश्वामी ने अपने जीवन में एक ही सिष्य बनाया और वो थे नरुत्तम दाश्ठा करें इसे कहते हैं वपू सेवा गुरॐ की सेवा है । छोटी सी छोटी सेवा भी एक सिष्य बड़ी सेवा समझता है क्यूं कि अपने गुरू की सेवा है तो यह हैं सिश्य की योग्यता तो दो प्रकाद एक वपू की सेवा एक वानी की सेवा परंतो इस वपू की सेवा से कोटी गुना स्रेष्ट है वानी की सेवा गुरु जो बोलते हैं और गुरु के उबदेश का पालन करना यह है सबसे बड़ी सेवा तो ये है सिश्य की योग्यता कि गुरू के पांश जिग्यासा लेकर जाए और उतकंठा उबदेश्च तुनने की उतकंठा हो रदई में नम्रता हो और गुरू की सेवा करने की भावना हो और अंतिम में है गुरू के उपर पूर्ण श्रद्धा और विश्वास गुरू बनाने से पहले हमें परक लिना चाहिए लेकिन गुरू होने के बाद पिर उस गुरू के ऊपर पूर्ण विश्वास होना चाहिए पूर्ण शद्दा होने चाहिए तो यह हैं सिश्य की योग्यता तो इस प्रकार हमने यहां तक गिया जाना होते हैं किस प्रकार शुमद भगवत गिता सभी शास्त्रों का सार है भगवत गिता जैसे ज्ञान को प्राप्त करने के लिए गुरू की आवश्यक्ता है और जो संप्रदाई के अंतरगत हो चार संप्रदाई ब्रह्म संप्रदाई श्री संप्रदाई रुद्र संप्रदाई कुमार संप्रदाई और आज वर्तमान में ब्रह्म मद्व गोडिय संप्रदाई का प्रचार प्रसार इंटरनेशनल पुरी दुनिया में है गली-गली कोने कोने में जिसकी स्थापना शिल्क उपाज जिने की और गुरु की योग्यता के बाद फिर है सिश्य की योग्यता हमने जानी तो यहां हमारा यह प्रत्म सेशन समाप्त हुआ यहां तक यदि किसी का कोई प्रश्ण हो तो दस मिनिट में आपको देरा हूँ आप पूछ सकते हैं दस मिनिट के बाद हम हमारा अगला सेशन कारम करेंगे पूछे हरे किस्था प्रश्ण है जैसे कोई संप्रदाय के अंदर नहीं थे और उनमें संप्रदाय को छोड़के सभी के सभी गूर्ण पूर्ण थे बगवान के बद तभी थे और सभी इंद्रिया उनके वसमें थी और खुद को भगवान भी नहीं मानते थे और अभी वो भूतिक जगत छोड़के चले गए तो तो आमें क्या करना चाहिए बहुत प्रश्ण है इनका प्रश्ण है कि कुछ ऐसे लोग थे कि है अभी वरतमान की बात कर रहे हैं कि बू जिन्मय और चार संप्रदाई से दिख्षा गरहन नहीं कि लेकिन उनमें भकत के सारे गुण थे फिर भी वो भगवान के दाम में गए या नहीं क्या है रुच जुदर प्रश्ण है देखिए ये चार संप्रदाई का निर्मान क्यूं हुआ है कि शुद्ध और पूर्ण ज ताम से विशेष जीव आते हैं, अपना आचरन दिखाने के लिए, उनमें से एक है मिरावाई, मानलो उन्होंने ये चार संप्रदाई से दिक्षा ग्रहन नहीं कि, लेकिन मिरावाई जो थी स्वावाविक जन्म जात उनमें कृष्ण प्रेम, कृष्ण भक्ती थी, ये संप् क्यों? क्योंकि वो मुक्त जीव है, ये संसार के सभी दोशों से कलमश से मुक्त है, इसलिए उनको ये संप्रदाई की आवशक्ता नहीं है, वैसे ही संसार में, पूर्व में, ऐसे कई सारे जीव, जो जन्म से ही मुक्त थे, इसलिए उनको ये संप्रदाई की आवशक्ता इसलिए हम उनके उपर दोश नहीं दे सकते हैं कि वो इस संप्रदाय में नहीं है इसलिए वो भक्त नहीं है भगवान के दाम में नहीं गए नहीं वो शुद्ध है वो परफेक्ट है भगवान के दाम में गए परन्तु क्योंकि वो जन्म से शुद्ध है इसलिए उनको इनकी आवशक्ता नहीं है तेकिन जहां हमारा प्रश्ण है हम तो जानते ही हम लोग जन्म से कैसे है इसलिए हमें ये संप्रदाय की पूर्ण रूरुस चाहर ठीके प्रूजी प्रूजी मेरा प्रसन ऐसा था कि वो उनको समझेवा हम लोग गुरु बनावे तो अभी अभी फिलाल हमको क्या करना चाहिए वो तो चले गए नई उनको पहली बात तो जो चले गया है न वो गुरु होई नहीं सकता है गुरु प्रेजंट में होना चाहिए ना तो वैसे वै वैसे भगवान कृष्ण उनके दाम में है और कृष्ण मंदे जगत गुरु तो कुछ लोग कहेंगे हम कृष्ण को हमारा गुरु बना कर रहे हैं लेकिन आप गलत काम करोगे तो कृष्ण फपड मारने थोड़ी आएंगे ये गलत है इसके लिए एक प्रैक्टिकल ठीक है तो गुरु जो है प्रैक्टिकल रूप से हमें उपडेश दे सके हम सही या गलत काम करे तो हमें रोक सके ऐसे प्रैक्टिकल गुरु होने चाहिए ये प्रतम बात ठीक है और दूसरे हैं कि जो ये संप्रदाय के अंतरगत नहीं है लेकिन शुद्ध और मुप्त जी ठीक है और को प्रश्न प्रभुजी आपने कहा कि राम कृष्ण विष्णू और लच्छमी के जो भक्त होते हैं वही गुरु बन सकते हैं क्या भगवान स्यूद के भक्त गुरु बन सकते हैं बहुत संदर प्रश्न है राम कृष्ण और विष्णू के भक्त जो है वही गुरु बन सकते हैं क्या शुद्ध जी के भक्त गुरु बन सकते हैं हा शुद्ध जी के भक्त गुरु बन सकते हैं लेकिन वो उन लोगों के लिए जिनकी आस्था जिनका विश्वास शुजी मे हैं परंतु जो लोग शुद्ध सत्व गोण में उठ चुके हैं उनके लिए राम कृष्ण और विष्णु के भक्त को ही गुरु बनाना होगा है जैसे इस अंसार में अपनी अपने स्वभाव और अपनी अपनी प्रकृति के द्वारा लोग भगवान की उपासना करते हैं य आगे आने वाले दिनों में क्लियर होगा लेकिन फिर भी मैं आपने क्लियर बता दूं संक्षीत में अपने स्वभाव के अनुसार लोग उपासना करते हैं कुछ लोग का स्वभाव तमोगुणी है तो वो लोग तमोगुणी उपासना करते हैं कुछ लोग का स्वभाव र रजोगुणी उपासना और सतोगुणी उपासना ये तीनो उपासना में सतोगुणी उपासना स्रेष्ट है जैसे भगवत गिता में कृष्ण कहते हैं त्रिगुणिया विश्या वेदा निसत्र गुणियो भवार जुना ये अर्जुन तीनो गुणों से उपर उठो शुद तमोगुण की उपासक हैं वो लोग शिवजी के जो भक्त हैं उनको गुरु बना सकते हैं लेकिन जो लोग श्रद्दा के द्वारा शुद्ध भक्तों के संग के द्वारा अपने आपको सतो गुण तक उठा चुके हैं उनको कृष्ण, राम और विष्णु के भक्त से ही ज् ठीकर, पुछी, मायवादी कौन होते हैं, उनकी फिलोसोफी क्या है, मायवादी का अर्थ है, पहले माया का अर्थ है जो नहीं है और उसे हम समझ बेढ़ता हैं वो है माया, छिल प्रभपाज ये ऐसा कहते हैं, माया का अर्थ ये है, कि मायवादी का कहना यह है कि यह जो जगत है माया से बना है और इस संसार में सब कुछ माया है परन्तु वास्तों में भगवद गिता यह कहती है कि यह जगत भगवान की एक छोटी सी शक्ती माया से बना है यह जगत माया से बना है लेकिन इस जगत के परे एक भगवान है जिस भगवान की शरण में जाने से हम इस माया रूपी जगत से और माया से मुक्त हो सकते हैं परंतु जो लोग भगवान को स्विकार नहीं करते हैं और किवल यहीं स्विकार करते हैं कि यह जगत ही सब कुछ हैं क्योंकि माया ने यह जगत बनाया इसलिए माया ही सब कुछ हैं और यह जगत ही सब कुछ हैं भगवान है ही नहीं ऐसे कहने वाले को माया वादी कहा जाता ह ठीक है और कोई प्रश्चन है लिखो अच्छे हैं रेटिंग से लिखो चलो इसका है है अच्छा है अरे कृष्ण आपने बताया कि गुरु कृष्ण का भक्त होना चाहिए तो क्या जो गुरु अन्य देवी देवताओं का भक्त है वह गुरु नहीं है अब पद्मपुराण में लिखा है कि वैश्णवात गुरु जो कृष्ण विश्णु और राम का भक्त है वही गुरु हो सकता इसने पुरा लेटर लिखा है महरबानी करी जवाब आप शो आने हूं कुर्ष्ण भगवान माज विश्वास नातो शो पहले तो मैं यह कहना चाहूंगा कि कोई जैन नहीं है कोई मुसल्मान नहीं है कोई कृष्ण नहीं है हम सब लोग एक ही है और वह है आत्मा यह तो केवल हमारी धारना हो गई है कि हम यह हैं यह हैं आने वाले दुसरे सेशन में हम समझेंगे इसके बाद तो आप क्या कर सकते हैं आप यहाँ पर आईए साथ दिन तक इसे सुनिये और सुनने के बाद आपको अपने आप पता च मा अने बाप को गुरु बनाना चाहिए अगर मा अने बाप को गुरु बनाना चाहिए तो आप बताईए को गुजराती और लिका है अंदे में मा और पिता को गुरु बनाना चाहिए वैसे देखा जाए तो मा और पिता अपने पुत्र के गुरु होते ही हैं मा और पिता ही कैसे भोजन करना चलना पेरना संसकार वही देते हैं लेकिन जहां तक आध्यात्मिक ज्यान का प्रश्ण है तब तक जो इस गुरु सिश्य पर सिद्धान्त ये हैं कि गुरु सिश्य परमपुरा में यदी को है उनको गुरु बनाना चाहिए नम्रता होनी चाहिए लेकिन मन में क्रोध हो तो क्रोध तो गुरु मिलने के बाद भी हो जाएगा तो नम्रता की शर्ट क्यों है नम्रता होनी चाहिए और मन में यदि क्रोध है तो मन को किस प्रकार से वश्मे करना ये सीख लेना चाहिए क्रोध कब होता है जब हमारी भौतिक इच्छा पुरुन नहीं होती है तब और हमें गुरू के पांस तब जाना चाहिए जब हमारी भौतिक इच्छा सारी मिट गई है जब तक हमारे अंदर भौतिक इच्छाए हैं तब तक हमारे अंदर क्रोध रहेगा और जब तक हमारे पांस बहुती किच्चा है तब तक गुरू के पांस जाकर भी कोई लाव नहीं होगा गुरू के पांस जाकर भी वही सोचेगा हमें एक गाड़ी मिल जाए, बंगला मिल जाए तो बहुती किच्चा को छोड़ इसना बड़ा लेटा लेटर मत लिखिये प्रश्न लिखिये बहुतिक इच्छा को छोड़कर क्रोच से मुक्त होकर ही गुरू के पास जा सकते हैं और क्रोच से कैसे मुक्त होना ये आने वाले दिनों में बताए जाएगा आपकी वाणी सुनने का बहुत मज़ा आता है पाईशा वसुल है वो में बोल रहा हूँ मुझे सपने में क्रिश्न शिनाजी रुप में दर्शन होता है क्या क्रिश्न रियलिटी में मिल सकते हैं अभी भी डाउड है सपने तक तो आ गया है गीता के तो क्या हमें भी क्रिश्न का दर्शन हो सकता है हमें भगवान का दर्शन आज भी हो सकता है लेकिन भगवान को देखने के लिए हमारे पास वो आखे होनी चाहिए प्रेमान जन चुरित भक्ति विलोच नेन संत सदेव रिद येश्व विलोक यंति बड़े-बड़े संत महात्मा निरंतर भगवान का दर्शन करते रहते हैं उनके पास क्या है? प्रेमान जन चुरित उनकी आखों में प्रेम रूपी अंजन भरा है जब हम कृष्ण से प्रेम करेंगे तो निशीद कृष्ण हमारे सामने खड़े हो जाएंगे हमारे साथ बोलेंगे, हमारे साथ खाएंगे, हमारे साथ नाचेंगे, इसमें कोई दोर आये नहीं है और कोई प्रश्ण है किसी का? रुद्र संप्रदाई के अंतर गताता है। और कोई प्रश्न है? अरे कुछ गीता में शिव जी का रूटा, आगे बताए जाएगा। अभी गुरु के उपर कोई प्रश्न है या गीता के उपर हो तो पुछ सकते हैं। सब लोग एक्साइट हो रहे हैं। शिव जी, देवी देवतार, हाँ, बहुत कुंदर है। तो जी का प्रश्न है, गीता में कहा गया है स्वध धर्म का आचरन करना चाहिए, इसका अर्थ क्या है। स्वध का अर्थ क्या होता है। स्वध माने खूद, मैं। तो हम आने वाले सेशन में देखेंगे, कि मैं का अर्थ क्या है, मैं माने शरीर, नहीं मैं माने आत्मा, मैं कौन हूँ, आत्मा हूँ। इसलिए आत्मा का सबसे बड़ा धर्म है परमात्मा की सेवा करना। तो स्वध धर्म का आचरन है परमात्मा की सेवा करना। तो और कोई प्रश्न है। पूछें। प्रिश्न भगवान के तो दस अफ़तार होंगे ना। नौवे थे गौतम बुद्ध और टेंट इस कलकी। तो हम यह कैसे मानले की शी चैतनने बहापर भून का अफ़तार है। कि बहुत संद्र कुष्न है। प्रवचनों में आएगा लेकिन संक्षित में आपको कह दू। क्रिष्न के 10 नहीं क्रिष्न के असंग की अवतार है, लेकिन मूल 10 अवतार माने में मुलगा है। उसका सारा वरणन वेदो में होता है, शास्त्रों में होता है, शास्त्रों के द्वारा हम समझ सकते हैं कि ये भगवान है या नहीं, नहीं तो कल्यूग में सब लोग माननेगे कि मैं भगवान है, लेकिन इसका प्रमान क्या है, इसका प्रमान है शास्त्र, तो अब चैतनिय मह प्रभू साक्षाथ बगवान कृष्ण है क्या इसका प्रमान शास्त्र में है यदि चैतनिय महाप्रभू साक्षाथ खृष्ण है इसका प्रमान शास्त्र में है वो है तो बगवान है नहीं तो नहीं है तो चैतनिय महाप्रभू साक्षाथ बगवान है इसके शास्त्रों में सो से भी अधिक प्रमाइल है जो मुख्यम्ख्य प्रामान में आपको कहते दूउ एक प्रमाण है महाय भारत में वे्च्पाइयं जिसका अंश उस महाय भारत में रिष्छमक्राइक जनuito क कहते हैं वेद व्याजी लिखते हैं, माह भारत में आप सब लोग जानते विश्नु सहस्त्र नाम का उचारण हुआ है, उस विश्नु सहस्त्र नाम में एक शलोक है, वह सुवर्ण वर्ण हेमांगो वरांग श्चंद नागंदी सन्यासकृत शांतो निश्टा शांती पराया, ये शलो हुआ है, ठीक है, तो उस विश्नु सहस्त्र नाम के अंतरगत ये नाम आये हैं, क्या नाम आये हैं, सुवर्ण वर्ण हेमांगो, भगवान विश्नु का एक नाम दिया गया, सुवर्ण वर्ण हेम अंग, एक नाम हेम अंग, हेम कार्दता है सोना, और अंग कार्दता है शर जिनका शरीर सोने के समान पिला है उसे हेमांग कहा जाता है अब बताइए भगवान विश्णु के दस अवतार या असंख्य अवतारों में ऐसा कौन सा अवतार है जिसमें भगवान विश्णु के शरीर का रंग पिला हो एक ही है चेतनिय महाप्रः ओके ये प्रमन उआ ऐसे बहुत सारे प्रमाण दूसरा आगे आया सन्यासकृत शान्त विश्णु सहस्र नाम में भगवान विश्णु का एक नाम है सन्यासकृत तो बटाइए भगवान विश्णु के 10 अवातार या असंत्य अवातारों में भगवान ने यह उसा कोण सा उतार लिया जिन में भगवान मुश्वत में görün किया हो वह है चैतन्य महाप्रभावु जिन्नों ने सनियासव क्रान किया तो यह तो मोटा मोटी गरुड़ पुराण वरापुराण ब्रह्म वैवरत में तो क्लियर का गया है कि साक्षात चैतन्य महाप्रभू कल्यूग की प्रतम संधिया में नदिया गाउं में मायापुर में जगनात मिश्रा और शची देवी के गर्व से जन्द मलेंगे तो इस प दिखार करना होगा चैतने महाप्रभू कृष्णा एक प्रश्न है ब्रह्मा जी को कल्यूग में क्यों नहीं पूछते हैं पूछे प्रॉब्लम है कि यह आने वाले दिनों का प्रश्णा आज बूछ रहे हैं आज चर्चा होई गुरू के बारे में तो गुरू के बारे में पुछा जाए, यहाँ पर लिखा है ब्रह्म संबंद के बाद, पुरुष्टी संब्रदाय में, ब्रह्म संबंद लेने के बाद, क्या दिक्षा ग्रहन कर सकते हैं, बहुत सुन्दर प्रशना है, पुरुष्टी संब्रदाय में ब्रह्म संबंद माने दिक्षा, प्रिश्य परम्परा में किसी शुद्य गुरु से यदि किसी ने ब्रह्म संबंद लिया हो तो वो कहीं दूसरी बार दिक्षा नहीं ले सकता है। करण ब्रह्म मद्व गोड ये सम्रदाय से अत्वा इस कौन से उसे पूर्ण और शुद्ध ज्ञान ग्रहन करना ये में कहूंगा करना चाहिए और एक प्रशना आया है कि कल्यूग में ब्रह्मा जी को क्यों नहीं पूछते हैं तो आइए संक्षित में कहे दू कल्यूग में पतनी का शराब है भर्मा जी को पुश्कर शेत्र में मात्र एक ही जगे पर भर्रमा जी की पूजा होती है बहुत लंबी कता है भर्मा जी ने बहुत बड़ा यग्य का आयोजन किया और उस दिन भर्मा जी की पतनी ब्रह्मानी वहां से चली गए और यग्य में पत्नी को साथ में बिठा करी यग्य पूर्ण होता है तो नारज जी को बेजा जाओ मेरी पत्नी को लेकर आओ ब्रह्मा जी की पत्नी मिली नहीं तो अब क्या किया जाए क्या किया जाए तब एक नारज जी अन्य एक स्त्री को लेकर आए बोले आपकी पत्री तो नहीं मिलती है आप इनके साथ बेढ़कर यग्य कर लो ब्रह्मा जी ने कहा कि ऐसा कैसे यग्य कर लो वह शुद्ध पवित्र होनी चाहिए तब उस त्रीकों गाय के मुख में डाला गया और फिर वह गाय के शरी से वस्त्री बाहर निकले इसलिए उस त्रीका नाम हुआ गायत्री गाय के शरी से निकले और ब्रह्मा जी ने गायत्री के साथ बैढ़कर वह यग्य किया और उसी समय ब्रह्मा जी की पत्नी आई बोले मैं हूँ मैं जीवित हूँ और वो इसके साथ बैढ़कर यग्य कर रहे क्रोधित हो गए और ब्रह्मा जी को श्राफ दे दिया जाओ में तुम्हें श्राफ देते हूं कल्यूग में तुम्हारी पूजा नहीं होगी कल्यूग में तुम्हारा कोई मंदिर नहीं हुआ, केवल एक ही मंदिर फुषकर में, आज भी दोग छड़ी-चड़ी मंदिर बनाने लगे हैं, लेकिन कल्यूग में ब्रह्मा जी का एक ही तिर्त है, फुषकर शेकर में, थीक है, और कोई प्रश्ण है? कौन? वो तो बहुत सारे संप्रदाई वाले होते हैं तृदंडी ब्रह्म, मद्व, गोडिय संप्रदाई में भी तृदंडी सन्यासी होते हैं अन्य संप्रदाई में भी होते हैं ओके, अब आगे चलाए जाए आए कृष्णा आये अब इस सेमिनार का हम प्रतम प्रक्रण प्रारम करते हैं अब हमारा पहला प्रश्न है हम कौन है शिमत भगवद गिता में भगवान सिक्रिष्न का ये प्रतम सिद्धानत है अर्जुन को प्रतम उबदेश हे अर्जुन सबसे पहले तुम ये समझो के हम ये शरीर नहीं हम आत्मा है भगवद गिता में भगवान सिक्रिष्न केते हैं अर्जुन ममे वांशे जीव लोके जीव भूत सनातन, मन सश्ठानी, इंद्रियानी, प्रकृतिम स्थानी कर्शती इस अंसार में जितने भी जीव है, मम एव अंश है ये सभी जीव मेरे अंश है तो इस अंजार में सभी जीव परमात्मा के अंश होने के नाते सब लोग आत्मा है तो ये प्रतम प्रश्णता हुए माई हम कौन है तो हम न तो डॉक्टर है न वकील है न इंजिनियर है हमारी वास्तविक पैचान ये है कि हम आत्मा है हमारा स्वरुख हम आत्मा है तो बोले यह शरीर क्या है बोले यह शरीर हम नहीं है यह शरीर तो हमारा है इस संजार में अज्ञान के कारण सब लोग इस शरीर को ही मैं समझ बढ़ते हैं यह शरीर ही मैं हूँ परंदु गिता का प्रतम उबदेश ये शरीर हम नहीं हम आत्मा है और ये शरीर हमारा है तब तुरंट आप कहेगे प्रमान हम कैसे समझे के हम शरीर नहीं हम आत्मा है तो आईए हम शरीर नहीं हम आत्मा है इसके अनेक प्रमान में आपको दूँख कि तीन चार प्रमान से आप संटुश हाइद हो जाओगा प्रधम प्रमान ए कोन देखता है कोन सुनता है यूदि मैं आपको कहूं आप लोग मुझे देख रहे हूं किसके द्वारा देख रहे हूं आँख के द्वारा, पक्का, आप लोग मेरी आवाद सुन रहे हो, किस के द्वारा सुन रहे हो, कांद के द्वारा, पक्का, आप लोग खाते हो, किस के द्वारा खाते हो, चबाते हो, दाथ के द्वारा, यह सब लोग का कहना है कि हम लोग इन आखों से देखते हैं हम लोग कानों से सुनते हैं दाथ से खाते हैं लेकिन जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो उसकी लाश में आख नहीं होती है कान नहीं होता है दात नहीं होता है तो फिर ओ क्यों नहीं देखता है यार यह तो सोचने जैसी बात है यदि हम यह कहते हैं कि हम यह आखों से देखते हैं हम यही कानों से सुनते हैं तो जो लाश हमारे सामने पड़ी है उनमें आखे है बड़ी बड़ी आँके हैं, कान भी है, तो उनमें आँक और कान होते हुए भी, वो न तो देख सकता है, न सुन सकता है, क्यूं? आत्मा नहीं है? मेरा प्रश्ण ये हैं कि देख कौन रहा है? येदि आप कहते हैं कि आँक देख रही है, तो मरे हुए व्यक्ति के पास आँक होती है, तो इसका आर्थी है कि आँक होते हुए भी वो नहीं देख रहा है, मतलब आँक नहीं देख रही है, मरे हुए के पास कान भी है, लेकिन फिर भी सुनता नहीं है, इसका आर्थी है कि क पान नहीं सुन रहा है अंदर कोई था वो सुन रहा था और वो देख रहा था वो चला गया तो वास्ता में कौन देखता है और कौन सुनता है हम कौन है अब आगे बोलने की ज़रूरत नहीं है मैं तो दस बंदरा प्रमान लेकर आया था कि फिर तोते की तरह ही बोल रहे हो देखिए यहां पर कोई भावगता नहीं है जो भी बात हो रही है एक सबूत एक प्रमान के साथ आप यदि समझ रहे हो तो ही आप एगरी हो नहीं तो आप प्रशन कुछने का आपको मोगा दिया जा रहा है तो यह प्रतम चीज़ यह पहल कि सद्धन जुन मान लो त लो दो किसी के घर पर किसी व्यक्ति की मृत्यी हो जाती है फिर वो लोग फेपर में देते हैं खसब्राण्य धरती चल्ष कर पिर मात वह यह टाते हैं तो कंई सारे लोग रोते और लुके पुरे क्या भूत अध्यक्व थे दो सवतLesy आपने है हैं हम सदामे सब रूट से सब्सक्राइब और देख लकुत वचल बैकम नहीं हुआ हजना है पिर देख लो एक ग्राम भी कम नहीं हुआ हो वो हमारे सामने है लेकिन फिर भी हम ऐसा क्यों कहता है कि वो चल बसे इसका कारण क्या है और हम रोते क्यों है जिसके साथ बात करते थे बैठते थे वो तो सामने है पिर हमारा रोना क्यों हमारा शोक क्यों करते हैं क्योंकि उसके अंदर जो आत्मा थी वो आत्मा निकल गई है और आत्मा निकलने के कारण ये शरीर कुछ काम का नहीं रहा है हम जब बोलते हैं कि वो चल वसे वो फलाने भाई चल वसे इसका आर्थ है कि वो आत्मा चली गई है और हम जिसके लिए शोक कर रहे हैं रो रहे हैं वो शरीर के लिए नहीं उस व्यक्ति के लिए जो स्वयम आत्मा है तो कि ये ठोस्त प्रमान है वक्तों कि हम यह शरीद नहीं हम आत्मा है ये शरीद तो हमारे पास एक इंश्टूमेस प्रमान mieć आ प्रमान तिसरा जिससे जिस प्रमान का नाम है इंट्रूरेटिव अन्डरस्टैंडिंग द्रूर आत्मक समझद्वारा शिर्प्रभभपाजी एक गुरुकुल में एक बालोग को बुलाए यह परिक्षन आप अपने साथ कीजिए मनलो आपको पूचा जाए आपने ये जो शर्ट पहनी है वो किसकी है आप क्या कोगे मेरी है इसका आर्थ क्या हुआ कि में और एक घड़ी दोनों अलग अलग है जिसे मुझे पूचा ए रिमोंट किसका है मैं कहूं मेरा तो इसकार में और एक रिमोंट दोनों अलग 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 चीज़ हो गए ठीक उसे प्रकार इसके बात पूचा जाए ये हाथ किसका है सुम क्या कहेंगे मेरा तो इसका आर्थ यह हुआ ना कि में और यह हाथ दोनों अलग-अलग है फिर पुछा जाएं कि यह शरीर किसका है मेरा तो इसका आर्थ यह हुआ ना कि में और यह शरीर दोनों अलग है जैसे यह रिमोट मेरा है तो इसका आर्थ यह हुआ कि में और यह रिमोट अलग है उसी प्रकार में कहूं यह शरीर मेरा है तो इसका आर्थ यह हुआ कि में और यह शरीर रिमोट की तरह कुछ अलग है तो यह शरीर में नहीं है शरीर मेरा है और में कोई अलग है और जो में कहने वाला है वो है आत्मा वो है आत्मा यह प्रमा यह बोधात्मक समझ इस समझ के दोरा हम जान सकते हैं कि हम शरीर नहीं हम आत्मा है और भी बड़े बड़े वेगनानीकों ने रिसर्च किया और जाना चेतना के द्वारा कॉंसर्शनेस के द्वारा है इस प्रमान के द्वारा कॉंसर्शनेस नामक प्रमान के द्वारा हम जान सकते हैं कि हम शरीर नहीं हम आत्मा है मैं आपको एक एक्जाम्पल दूँ, मनलो आप कुछ लोग कुरसी के उपर बैटे हैं, देड़ घंटे से 60 किलो का वजन बैटा है, लेकिन विचारी कुरसी कुछ नहीं बोल रही है, लेकिन यही कुरसी वाले किसी की गौद में बैटे होते तो, जिसकी गौद में बैटे होते पांच मिल में ठक गए होते, भाई खड़े हो जाओ, क्यों? यह लोग कुरसी की उपर देड़ घंटे से बैटे हैं, खुरसी कुछ नहीं बोल रही हैं, और किसी व्यक्ती की गौद में बैटे होते हैं, तो दस मिट में उसका पाउं दर्द करन के लिए, लेकिन वही लात आप रास्ते में चलने वाले किसी व्यक्ती को मार होता है, रिबाउंस आएगी, है? फुटबोल को आप मारते हो, फुटबोल को नहीं लगता है, और किसी व्यक्ती को मार हो, तो उसे दर्द होता है, कुरसी के उपर बैटो दर्द नहीं होता है, किसी व्यक्ति की गोज में बेटो दर्द होता है कारण क्या है कारण है चेतना consciousness उस मनुष्य के अंदर जिवात्मा के अंदर चेतना है और चेतना के कारण ही सुख दुख का ऐसाथ होता है कुर्सी के अंदर चेतना नहीं है फुटवल के अंदर चेतना नहीं है उनको मारो पीटो हमें लगेगा उनको नहीं लगेगा लेकिन जिनके अंदर चेतना है चेतना के कारण सुख दुख कानुब होता है और ये चेतना जो है हमारे शरीर में है और ये चेतना बलड के द्वारा सर्कुलेंट पुरे शरीर में बहती है इसलिए आप देखिए हमारे शरीर में जहां जहां बलड नहीं पहुचता है वहां दर्द नहीं होता है यह blood जो है हमारे नाखुन में नहीं पहुंचता है, आप नाखुन को काटो दर्द नहीं होगा, क्योंकि नाखुन में blood नहीं है, इसने नाखुन में चेतना नहीं है, दर्द नहीं होगा, बाल में blood नहीं है, काटो दर्द नहीं होगा, उंगली को काटो तुरन दर्द होगा, क्योंकि कि खून है वापर चेतना है तो हमारे अंदर चेतना है इस चेतना के कारण सुख दुख कानुबह होता है और वक्तों ये चेतना क्या है ये चेतना जो है आत्मा का प्रकाश है हमारे अंदर चेतना है इसका अर्थ हैं कि आत्मा है क्योंकि ये चेतना जो है ये चेतना आत्मा के प्रकाश के समानain है और इस चेतना के कारण ही हम सुख दुख कानुबह होई जैसे आज वेगणानिकों ने बहुत बड़ी प्रगति की हैं, बड़े बड़े रोबोट बना दिये हैं, जो रोबोट होते हैं, वो दर्वाजा खुलते हैं, फलेट सर्वीस करते हैं, भोजन परोशते हैं, और आज करके आलसी लोग सुबे भगवान की आरती नहीं कर सकते ह तो मानलो हम भगवान की आर्थी करें और एक रोबट भगवान की आर्थी करें क्या अंतर है हम जब भगवान की आर्थी करते तो हमारे अंदर कुछ यह लेकिन रेकोड के अंदर कोई नहीं है लेकिन वही गाणा यन यह नहीं हम गाते हैं की दुबर दे में आनन्द की आना कारन क्या है रोबोर्ट में वह ठरकौड में चेतना नहीं है और जहां जहां चेतना है वहां सुख दुख का अनुबव है हमारे अंदर सुख दुख का अनुबव है इसका अर्त है कि हमारे अंदर चेतना है और क्योंकि चेतना आत्मा का प्रकाश है इसलिए अल्टिमेट यह साबित होता है कि हम आत्मा है हम यह शरीर नह साइन्टिस्टों ने एक एक्सप्रिमेंट करके जिसका नाम है नियर डेथ एक्सप्रियंस अथ्वा आउट बोडी एक्सप्रियंस मृत्यू के निकट का अनुभाव एक बार चार-पांश डॉक्टर मिलकर एक व्यक्ति का ऑपरेशन कर रहे थे बहुत लंबा ऑपरेशन था फ्लोरोफूम दिया गया वह कॉमा में आ गया उसका ऑपरेशन हो रहा था और आधा एक गंटा ऑपरेशन होने के बाद कुछ समय के बाद उस व्यक्ति को चेतना आई तो उस दॉक्टर को भुला कर कहा कि कि आपने है जिस जिस प्रकार के उपसे ओपरेशन किया तो भूरा जानता हूं है है गूले सबसे पहले आपने आतमे केचली वो डोक्टर आया तो वो मेरा पेट को पकड़ा वो डोक्टर ने ऐसा किया ये नर्स ने ऐसा किया और आपने गलती भी कर दी थी ऑपरेशन में और उसी समय कुछ लोग नेचे फुटबोल खेल रहे थे और उसी समय बाहर चार-पांच लोग रो रहे थे वो व्यक्ति सोया कोमा में चला गया है लेकिन ऑपरेशन के बाद उसने ऑपरेशन थेटर में क्या हो रहा है वहाँ विंडो के बाहर क्या हो रहा है और दरवाजे के बाहर क्या हो रहा है वे सारी बाते बताई तब यह डॉक्टर ने रिसर्च किया और रिसर्च करने के बाद डॉक्टर को य ये उस शरीर से आत्मा बाहर निकल गई और वो बाहर निकल कर आत्मा ने अपने ही ऑपरेशन को देख लिया और उसे समय वो आत्मा ने विंडो के बाहर जाकर ये भी देखा नीचे कौन खेल रहा है और आत्मा ने दर्वाजे के बाहर भी देखा कौन बैटा है कौन रो रहा को और जैसे operation समाप्थ हो गया वह आत्मा फिर शरीर में आ गए है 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 जीसे उन्हों . जैसें जेसे उन्होंने जो देखा था वो बयान किया है प्रश्राट हो सकता है कि आत्मा जब शरीर से निकल गई तो फिर से अंदर कैसे चली गई है है आत्मा जब शरीर से निकल जाती है तो फिर शरीर तो अम्रीद हो जाता है तो आत्मा फिर से शरीर में जाने से फिर शरीर जीवित के से हुआ तो ये भी डॉक्टरों ने साबित किया कि जब किसी भी शरीर से आत्मा निकलती है तो कुछ देर तक वो आत्मा का प्रकाश चेतना जो है वो शरीर में रहती है आत्मा निकलने के बाद कुछ देर तक उस शरीर में चेतना रहती है और जब तक चेतना रहती है तब तक आत्मा यदि वापस आ जाए ज़क्ती जीवित हो सकता है उदाहरण के तोर पर आपके घर पर छीपकली आप जानते हैं छीपकली होती है कभी कभी कुछ लोग चीपकली से डरते हैं तो फिर ज़ाडू आत में लेते हैं चीपकली को गिराते हैं फिर चीपकली के उपर इस publishers मारते हैं तो उसकी पूच्छ कट जाती हैं कितने लोग को अनुबह है एक्सपरिमेंट वाले हैं सब लोग अब करना मत घर पर जाके है यह हमारा का अनुबव है आप रखोगे तो चिपकली की पूछ कड़ जाती है वो चिपकली आगे बाग जाती है लेकिन आपने देखा होगो पूछ हीलती है इस करन क्या है वो आत्मा तो चिपकली जो चली गए उस में है वो जीव तो किसमें है एक आत्मा है फूछ हो चिपकली के अंदर वो तो चली गई लेकिन पूछ हील रही है क्यूंँ रही है क्योंकि उस पूछ में चेतना बची है और वो पूछ आप देखो कि खुछ देर तक हिलेगी, फिर वो मुरित हो जाएगी, इसका अर्थ है कि आत्मा से उसका उस पूछ का कनेक्शन कट गया, लेकिन क्योंकि उसमें चेतना है, इसलिए कुछ देर तक वो पूछ हिल रही है, और तब तक ऑप्रेशन करके उसके साथ जोड दिया जाए तो फिर कुछ जोड भी सकते हैं, लेकिन एक बार वो कुछ में से चेतना निकलने के बाद फिर उसे जोड़ा नहीं जा सकता है, यही सितन यहां पर लागू हुआ, कि इस व्यक्ति को कुमा में लेकर गए, क्योंकि इस शरीर में अभी भी चेतना थी, इसलिए आत्मा वापस गई, फिर से वो जीवित हुआ, तो इस प्रकार से, आउट ओफ बोड़ी एक्स्प्रियंस के द्वारा, साइंटिस्ट उने भी साबित कर दिया, कि नहीं, वी आर नौट बोड़ी, वी आर सोल, हम शरीर नहीं, हम आत्मा है, यह है पाँचवा प्रमाण, और एक अंतिम प्रमाण दे दू, हम यह शरीर नहीं आत्मा है, यह प्रमाण है, पाश्ट लाइफ मेमरी, पुर्व जन्म की याद, आप में से किसी को आती हो, पुर आयन स्टिवन नाम के एक विगना निक ने, तीन हजार केस के इस अरी किताबे भी रखी है, जिसको आप पढ़ सकते हो, उनने पुर्व जन्म की यादों के उपर अपना रिसर्च किया, और उनने देखा, कि संसार में कुछ मनुश्या ऐसे हैं, जिनको पुर्व जन्म की याद है, उनने रिसर्च करकी यह बताया, आपना बयान दिया, बले जो व्यक्ति पूर्व जनम में नदी में या पानी में डूब कर मरा है वो इस जिवन में पानी को देकर डरेगा जो व्यक्ति पूर्व जनम में किसी चक्कु से मरा है किसी ने चक्कु पेट में दाल कर मार दिया है वो इस जीवन में चकु को देखर भागेगा, डरेगा, क्योंकि पूर्व जनम के संसकार अभी भी उनके अंदर बचे है, और आयंश्टिवन ने एक ऐसा केस, जिसका मैं अभी वर्णन करने जा रहा हूँ, जिससे आप पूर्ण रुप से अवगवत हो सकते हूँ, शुक्ला नाम की एक लड़की थी, जब इसका जन्म हुआ, इनका जन्म गुपता परिवार में हुआ, भारत में, और जब ये देड़ साल की हुई, तो अपने अपना जो फिलो होता है ना तक्या, तक्या लेकर उसे जुलाने लगी, मीनू, मीनू, देड़ साल की लड़की, तब उनके परिवार वाले सुची किया हो रहा है, देड़ साल की लड़की, दीरे दीरे वो बड़ी हुए, जब ये पांच साल की होई, तब तब भी वो मीनू, मीनू कर रहे थी है, मीनू मेरी बच्ची है, तब उनको पूछा गया, ये मीनू कौन है, तब शुक्ला नाम क पांच साल की लड़की ने कहा, ये मिनू मेरी बेटी है, अब पांच साल की लड़की है, उनकी लड़की कहां से आया, बले मेरी बेटी है, बले कहा है तुमारी बेटी, तब वो शुक्ला नाम की लड़की ने कहा, कि भाट पारा नाम के जिला में रथाला तहसिल में मेरा पहले तो किसी ने विश्वास नहीं किया लेकिन शुकला के पिता ने चार-पांस लोगों को रहे और पचीस तिस लोग साथ में गए यह पांच साल की लड़की आगे-आगे चल रही है और वो दिखा रही है यह गली से सीधे जाओ राइट में जाओ लेट में जाओ जहां पर वो जिवन में पहली बार गई है और पूरा एड्रेस बता रही है और फिर उसी समयी उसको रास्ते में एक बुज़ूर्ग व्यक्ति मिले तब यह पांच साल की लड़की ने अपने सीर पर ढूंगुट तान लिया और धनवट पनाम किया और इनको कहा कि यह मेरे ससूर है अब पांच साल की लड़की है और कहने लगी यह मेरे ससूर है और अपने पूर्व जनम की सारी बात याद करवाई और उसके परिवार वालों को कहा कि देखो मैं आपके घर पर एक बहु बन कर आई थी और अभी-अभी मिनु को जनम देने के बाद मेरी मृत्यू हो गई मेरे देवर का नाम खेतू और करुणा है और मेरी मृत्यू इस प्रकार से हुई और मेरी मिनु कहा है मुझे बताओ मेरी मिनु कहा है वो मिनु जो थी 10-12 साल की हो चुकी थी पढ़ने के लिए स्कूल में गई थी 12 साल की मिनु जब घर पर आई तो ये 5 साल की शुकला ने उसको गोध में लिया मेरी बच्ची लेकिन आयंश्टीवन ने ये साबित किया कि ये मिनु जो ये शुकला जो थी पुर्व जनम में मिनु की मा थी क्योंकि अपनी पुत्री में बहुत आसकती होने के कारण है पुर्व जनम की जो स्मृति थी वो गहरी अपने मन में होने के कारण इस जनम में उसको पूरा याद था एसे एक नहीं एसे तीस तीन हजार केस के उपर रिसर्च किया गया है आज भारत में लगबक 70 परसेंट लोग पुर्व जनम के उपर विश्वास करते हैं इसा आयंश्टीवन निकाए तो इस प्रकार यदी पूर्व जनम के उपर हमारा विश्वास है यदी हमारा पूर्व जन्म यदि हमारा है तो इस जन्म में तो हमारे इस शरीर को जलाया गया पूर्व जन्म में हमारे शरीर को जलाया गया तो फिर हमारा पूर्व जन्म कैसे हो सकता है लेकिन आत्मा वही है शरीर बदल रहा है यह आत्मा अलग-अलग शरीर को धारन कर रही है इस के द कि हुआ है कि हम शरीज नहीं आत्म है और गीटा में भगवाण से कृष्ण सिध्दान अर्जुन को यह कubby है कि अर्जुन हम हमार यप वोड़ा है कि हम यह शर्रील हमार माढ़ मां है कैसे जाने ज Jeżeli नहीं हे नहीं यह सभी धर करन्थ में लिकान को अकुरान में भी आत्मा का जिकर हुआ है कुरान में आत्मा को रूह कहा गया है वाइबल में आत्मा को सोल कहा गया है और सनातन दर्म के गरंद में हैं आत्मा को आत्मा कहा है सभी दर्म ग्रंथ इस आत्मा को स्विकार करते हैं हम आत्मा है हम सोल है हम रूह है तो फिर तुरंद हमारे मन में प्रश्ण होगा कि यदी हम आत्मा है तो फिर यह जो दीख रहा है यह क्या है हम आत्मा है और जब हम किसी शरीर को देखते हैं तो उसके अंदर 10 तत्व को देखना चाहीए इसे कहते हैं सांख्य शास्त्राइ तो देखते हैं तो यह जो शरीर हमको दिख रहा है हमारी आखों से यह शरील पांच तत्वों से और मेरा पृट्वी जल अग्नी वायू और आ हमारे इस श्रीर में दो प्रकार के शरीर है एक फूर शरीर एक शुख्षमर शरीर यह फूर शरीर है पांच वश्चवस से बना है पृत्वी जल अग्नी वायू आकाश और हमारे अंदर जो सुक्ष्म शरीर है उनमें भी दो विवाग हैं एक सुक्ष्म बहुतिक शरीर एक सुक्ष्म आध्यात्मिक शरीर हमारे अंदर सुक्ष्म बहुतिक शरीर क्या है मन बुद्धी और अहंकार और इसी के साथ साथ हमारे अंदर दो सुक्ष्म तत्व है दो सुक्ष्म आध्यात्मिक तत्व वह आत्मा और प्रमात्मा तो पृत्वी जल अगनी वायु आकाश मन बुद्धि अंकार आत्मा और प्रमात्मा जब यह सब एक साथ मिलते हैं तब एक जिवात्मा तयार होता है तब एक लिक्ती तियार होते हैं परनकों ये सारी वस्तुको अलग-छब करके विश्लेशन करके सभी वस्तुु के तत्व के बारे में जानना ये भगवत गिता सिखा तो यह हमारे शरीर के अंदर प्रूत्वी है प्रूत्विह Butya यह हमारा शरीर जो है पृत्वी के उपर आश्रीत है पृत्वी से जो अन्न निकलता है कुछ लोग कहते हैं हम मांस खाते हैं पृत्वी से नहीं तो मांस जो है पृत्वी का घासी खाते हैं अल्टीमेटली हम लोग पृत्वी के उपर आश्रीत है और जो भी अन्न इत्यारी प्रुथ्वी का हिसा है जल हमारे शरीर के अंदर जल है इसलिए तो ब्लड का सर्कुलेशन हो रहा है ब्लड के साथ जल है हमारे शरीर के अंदर अगनी है और अगनी का काम है शरीर में डाले हुए भोजन को पचाना अहम वेश्वान और भुत्वा गीता में बगवान कहते हैं मैं अगनी के रुप में सभी मनुश्यों के रदे में जीवों के रदे में अगनी है आप देखो कि हमारे शरीर प्रायर गरम होता है हमारे शरीर के अंदर वायू है हमारे शरीर में नो द्वार है उस नो द्वार के अध्राय वायू बाहर निकलते हैं और आकाश, आकाश का पता है इस पेस हमारे शरील के अंदर आकाश है, इसलिए हम बोल पा रहा है, नो भूल न सकते हैं, तो यह फुल शरील जो हमें दीक रहा है, फृत्वी जल अगनी वायू आकाश से बनाए, इसके अंदर तीन सुक्ष तो को देख नहीं सकते हैं जिसे computer computer में दो पाट होते हैं hardware और software computer में hardware होता है उसे देख सकते है mouse keyboard monitor printer scanner इस सब hardware है लेगिं software को हम देख सकते हैं कोई कहाएगा windows 98 को दिखाओ हाथ में वह आथ में नहीं आएगी उसको तो तो hardware को देख सकते हैं computer के software को नहीं देख सकते हैं वैसे हम स्थूल शरीर को देख सकते हैं लेकिन इस स्थूल शरीर के अंदर जो सुक्ष्म शरीर है उसे नहीं देख सकते हैं और तीन तिन सुक्षमाग शरीर है बहुतिक सुक्षमाग शरीर है पेला है मन तोमारे शरीर के अंधर मन है हम्हें दीकता नहीं है लेकिन वह है मन का काम क्या है मन का काम है thinking feeling and willing कि सोचना कि इच्छा करना अनुभव करना कि शास्तर में लिखा है मन एक ऐसी नदी है जिसे नदी में निरंतर पानी बहते रहता है वैसे मन में निरंतर विचार बहते रहते हैं विचारों की धारा हमारे मन में होती है कि और यह मन एक ऐसा तत्व है हमारे शरीर में मन एव अनुष्या नाम कारणम बंदन मोक्षयो बांदाय विशया संगे दिर्मुक्त विशया मनव यदि यह मन हमारा शुद्ध है तो यही मन हमारा प्रोग्रेस करा सकता है और मन यदि विखड़ गया तो हमें दुरगती में मजा जीवन का आधार मन के ऑपर है। यदि वारा मन अच्छा है तो हमारे कारी होगे, कारी यच्छे होगे तो हमारी गती अच्छी होगेος्ग। यह है मनुक्रिवा घृता… और गीता में बगवान कहते हैं महाशनु महापापमा विद्यन मिह वैरिनम हे अर्जुन सबसे बड़ा वैरी तो तुमारे अंदर बैटा है हमारा सबसे बड़ा वैरी यदि कोई है तो हमारा न जीता हुआ अपना मन यदि हमने हमारे मन को नहीं जीता है तो यह हमारा मन हमारा सबसे बड़ा शत्रू है बार डुढ़ने की जरूरत नहीं है और यदि हमने हमारे मन को कंट्रोल में ले लिया वश्मे कर लिया तो यह मन हमारा सबसे बड़ा मित्र है यह मन को हमारे वश में मन को मित्र बनाना हो यह कैसे मित्र बन सकता है हम आगे बताएंगे लेकिन हमारे अंदर यह मन नामक तत्वा है तत्वष्यात मन के साथ बुद्धी है वेग्नानिकों का मानना है कि ब्रेइन ही सब कुछ है स्क्रिन के आप देख सकते हो कि यह मगज जो है ब्रेइन यही व्यक्ति का सब कुछ है लेकिन ऐसा नहीं है ब्रेइन को चलाने वाला थत्व है मन स्वरी बुद्धी बुद्धी का काम है डिसीजन लेना सही या गलत यह डिसीजन लेने का काम है बुद्धी का जब मन में कोई विचार उड़ता है तो वह सिगनल जो है बुद्धी के पास जाता है बुद्धी के सेंशन करती है यस या नो तो इस प्रकार मन में तो बहुत सारे बुरे विचार आते हैं लेकिन बुद्धी हमारी शुद्ध है तो मन के गलत विचार को बुद्धी के द्वारा रोका जा सकता है लेकिन हमारी बुद्धी यदि ठीक नहीं है तो मन में आये हुए गलत विचार को यदि हम सेंशन कर देंगे हम पाप के कार्य के और अग्रसर हो इसलिए हमारी बुद्धी को शुद्य बनाना होगा कई बार माताय आकर कंपलेञ्ट करती है कि हमारे बच्छे में बुद्धी नहीं है उसको याद नहीं रहता है बगवत-गीता में भगवान ने बुद्धी योका बहुत संदर वणन किया है बुद्धी चाहिए तो आओ बगवत-गीता म सुनों कि ने कैते हैं, तेशाम सतत युकतानाम भजताम परीती पूर्वकम ददामी बुद्धी योगम權 अर्जुन ददामी बुद्धी योगम मेंदधी दूँगा क्यों कि बुद्धी के स्त्रोथन बधवान क्रिश्ण है, गीता में क्रिष्ण ने कुला कह दिया, इतियम्मे बिन्ना प्रकृतियस्तना ये आठ प्रकार की प्रकृति जो है ये मेरी शक्ति है उनमें से एक बुध्धी यति बुध्धी चाहिए कृष्चन के पाँच ज़ए कृष्ण कहते हैं कृष्ण कहते हैं बुद्धी देने वाला मैं हूँ ददामी बुद्धी योगव लेकिन करना क्या होगा तेशाम सतत युकता नाम भजताम प्रीति पुर्वकम प्रेम से मेरी भक्ति करनी होगी यदि कोई प्रेम से मेरी भक्ति करता है बुद्धी देने के लिए मैं बैठा हूँ चिंता करने की जरूती है कितना वी बड़ा मुर्क हो मुकम करोती वांचालम है शास्त्र ने कह दिया कि गुंगा व्यक्ति को वांचा आ सकती है पंगुम लंग यतेम गीरी और मुर्क व्यक्ति विद्वान-पंडी दो सकता है यत कृपा तमहम बंदे यदि कृष्ण रुपा हो रहा है तो यह बुद्धि हमारे शरीर के अंदर मन है बुद्धि है और बुद्धि को कैसे पवित्र करना थेशाम सतत युकता अनाम सतत रुप से भगवान कृष्ण की भक्ति करने से और तिसरा सुख्ष्म भोतिक थत्वह अहंकार यह दिखता जहों सोने के बान हम कुछ याद नियुत है, हम कौन है पробू है इस स्क्रийंज के उपर टा टेस्टर कैड़नों कि फॉत्वर okay वह नहां के पार है, उसके लगता है के वे बैर की फॉया हूए क्याखते लिए नियुद्ध मे एक जैंड़ोंável को ङॉद्द के सच्शा. अहंकार इस अंसार में कुछ लोग मुर्ग हो जादेना सिगनल पर गूमते रहते हैं यह अहंकार नाम का तत्व खो चुके हैं अपने आपके बारे में नहीं पता है और हम लोग भी कोई बड़े नहीं है हमारे पास अंकार है लेकिन यह मिथ्या अंकार है दो प्रकार का अंकार एक मिथ्या अंकार एक शुद्ध अंकार नाम का तत्व है लेकिन जो हमें अंकार है वो मिथ्या है हम सोचते हैं कि मैं इस ओफिस का मालिक हूं इस घर का मालिक हू इस सब मिध्यां का शुद्ध अंकार क्या है मैं आत्मा हूं यह हमारी सही पहचार है तो इस प्रकार से यह तीन तत्वा है तो यहां पर हमने देखा कि एक शरीर में पृत्वी जलगनिवायु आकाश मन बुद्धि अंकार सुक्ष्म और दो आध्यात्मिक सुक्ष्म तत्व है एक आत्मा और एक परमात्मा है और आत्मा के परमात्मा के द्वारा आत्मा को शक्ति मिलती है आत्मा के द्वारा यह पूरे मन बुद्धि अंकार को शक्ति मिलती है और उसके द्वारा शरीर को शक्ति मिलती है और यह शरीर काम करता है कि जब मृत्यू आती है तब आत्मा और परमात्मा मन बुद्धी अंकार को लेकर निकल जाते हैं और पंच मावोच से बने हुए देव को यहां पर छोड़ देते हैं कि देखे जब किसी की मृत्य होती है तो पांच वस्तु निकल जाती है केवल आत्मा नहीं आत्मा और परमात्मा साथी साथ मन बुद्धी और अहंकार और वही मन बुद्धी अंकर आत्मा परमात्मा दूसरे शरीर में चले जाते हैं इसलिए इस संसार में किसी का जन्म होता है तो जन्म से कोई बहुत बुद्धी मान होता है क्यों कि पुर्वजनम की मन बुद्धी हंकार लेकर आया है कुछ लोग बुद्धु होते हैं क्योंकि पुर्वजनम के बुद्धु बनकर आया है कुछ लोग पुर्वजनम की थोड बगवान कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं यहां तक हम स्टॉप करते हैं कि हम शरीर नहीं हम आत्मा है और यह शरीर में पांच थुल तत्व है पृत्वी जलगनी वायु आकाश इसे यह शरीर बना है और सुक्ष्म तत्व है मन बुद्धी अहंकार आत्मा और परमात्मा क के विशय में हम कल जानेंगे और कल का हमारा मुख्य विशय होगा भगवान आज जो सब प्रशन आ रहे थे ना शिव जी के गुरू देवी देवता की गुरू कल हम यहां पर फैनलाइज करेंगे भगवान कौन है और कोई भावकता से नहीं एक प्रमान के द्वारे एक एक इसमें आपको भी बोलने की छूट है यदि आपके पास भी प्रमान हो तो आप भी ला सकते हैं लेकिन ज्यान रहे वह प्रमान वेद वियाज जी के द्वारा रचित शास्त्रों का होना चाहिए खुछ लोग कहते है हमारे पास प्रमान है उस किताब में लिका है लेकिन संस आरका साधरन व्यक्ति कुछ भी निख सकता है भगवान के द्वारा बने हुए वेद में शास्त्र में कोई यदी प्रमान हो तो आप ला सकते हैं नहीं तो यहां से पूर्ण प्रमान के द्वारा आपको बताया जा रहा है भगवान कौन है हम कौन है और आगे चलकर प्रकृत कर्म के बारबें समय तो में In the Mayıs आटमा कि इसका कोई प्रशन है तो पूछ सकते हैं जर्णा का ही प्रशनि ठवी जो चर्चा हुई उसके ओ पर किसी का कोई प्रश्न जिग्या सा, पूछें, बच्चों के द्वारा बहुत सुन्दर यहां पर एक दांस है, सब लोग अपने स्थान पर बैठे रहेंगे, प्रवजे ने कहा कि आत्मा की साइज जो है, यह श्वेताश्वर उपनिश्द में बताया गया है, आत्मा का नाब जो है, आत्मा की साइज, बाल के अग्रभाग के दस हजारवे के हिस्से के समान है, के शाग्रश्द वागर्श्य पुनश्टान्शकरी, बाल के अग्रभाग के सो टुकड़े किये जाए, और उसका एक टुगड़ा लेकर उसके सो टुकड़े किये जाए, क्यों अच्रिन법 आत्मा को देखा नहीं जा सकता है आत्मा को मैसूस किया सकता है जैसे को अμοय को मारता तो कोई घाव ऐसा होता है कि वह देख नहीं सकते यह जनुसका मैसुस जो सकता यह Whether आत्मा का ऐसास होता है उसे हम यह आखों से नहीं देख सकते हैं उसे आध्यात्मिक द्रश्टी से देख सकते हैं ठीक है और विशे शुरूप से आत्मा प्रमात्मा के विशे में कल बताए जाएगा अरे